हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है बच्चों आप सभी को on this YouTube channel of Vedantu, that is Vedantu class 11 and 12, जो कि कंप्लीटली डेडिकेटेड है उन बच्चों के लिए जो अभी क्लास 11th में है, क्लास 12th में है। चाहे आप किसी भी बोर्ड से बिलोंग करते हो, CBSE हो, आईसीएसई हो, या फिर किसी भी regional board, UP board, Bihar board, Rajasthan board, हर बोर्ड के लिए कंप्लीटली डेडिकेटेड है ये चैनल। ये आप सभी के लिए बच्चों वन स्टार सोल्यूशन रहने वाला है। यहाँ पे तगड़े तगड़े टीचर आप सभी को हाई लेवल कंटेंट देते हैं। तो जैसा कि बच्चों आप सभी को पता है, इस पर्टिकुलर चैनल पे आप सभी के लिए CBSE या फिर जो भी आपका जो 2024 में बोर्ड एग्जाम है उसको टारगेट करने के लिए हमने एक नई सीरीज की शुरुआत की थी, जिसमें बच्चों लोग क्या करते हैं, एक घंटे में कंप्लीट चैप्टर का डिस्कशन करते हैं ऑफ क्लास ट्वेल्थ। तो बच्चों उसी सीरीज में आज की क्लास में हम लोग करने वाले हैं magnetism and matter को complete discussion within one hour. तो क्या बच्चों आप सभी लोग तैयार हैं? अगर सभी लोग तैयार है बच्चों तो फटाफट कॉपी पेन निकाल लो, लिखना शुरू कर दो। इस पर्टिकुलर चैप्टर पे बस आपको ये ध्यान रखना है कि थोड़ा सा थ्योरेटिकल चैप्टर है, तो थोड़ा सा थ्योरी आप सभी को पढ़ना पड़ेगा, राइट। थोड़ा जो, जो, जो भी चीज़ें रिक्वायरमेंट है वो सारी चीज़ें मैंने इसमें कवर कर दी है, और थोड़ा सा तीन चार पांच फार्मूले हैं उस, उसको याद कर लो, ये चैप्टर फिनिश, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। और जो लोग बच्चे मुझे नहीं जानते, so I let me tell you, So I have done my BTech from IIT Mandi, and obviously my name is Vishal, and, uh, I have been awarded the Institute Silver Medal, and I have been teaching the students of both JEE and NEET field from last two years. So this is my brief introduction. तो चलो शुरू करते हैं magnetism and matter से। तो बच्चों सबसे पहले बात शुरू होती है किससे, मैग्नेट से। What is magnet? तो बच्चों मैग्नेट क्या होता है? बच्चों मैग्नेट एक ऐसा मटेरियल होता है, मैग्नेट एक ऐसा मटेरियल होता है जो कि अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। क्या करता है? मैग्नेटिक फील्ड पैदा करता है। और कुछ मटेरियल जैसे निकल हो गया, आयरन हो गया, या फिर कोबाल्ट हो गया, इनको अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है या फिर इनको अट्रैक्ट करने की एबिलिटी रखता है, राइट। देखो बच्चों मैग्नेट जो होता है आप सभी लोग जानते हैं दो टाइप के मैग्नेट होता है, एक होता है इलेक्ट्रोमैग्नेट, एक होता है permanent magnet, right. Permanent magnet ऐसे मैग्नेट होते हैं जो कि आप सभी के लिए धरती पे मतलब नेचुरली पाए जाते हैं, उनको बनाया नहीं जाता, ठीक है। लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेट आप सभी ने पढ़ा होगा, अगर आपने मूविंग चार्ज और magnetism वाला चैप्टर पढ़ा होगा तो उसमें सोलेनॉइड आपने देखा होगा बच्चों। सोलेनॉइड में जब हम करंट पैदा कराते हैं, जब करंट फ्लो कराते हैं तो आपने देखा था कि क्या होता है बच्चों, उसमें जो वो भी एक मैग्नेट की तरह काम करने लगता है, एक बार मैग्नेट की प्रॉपर्टी दिखाता है, राइट, दिखाता है कि नहीं दिखाता, राइट। तो ऐसे मैग्नेट को हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट, जिनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी करंट हटाने के बाद खत्म हो जाती है, राइट, उनको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट। और ऐसे मैग्नेट जो कि ने, नेचर, नेचर मतलब कि नेचर में पाए जाते हैं इसी तरीके से, उसको कोई बनाया नहीं है, तो उसको हम लोग कहते हैं क्या, उसको हम लोग कहते हैं बच्चों परमानेंट मैग्नेट, राइट। चलिए तो हम लोग बात करते हैं कुछ टाइप्स ऑफ मैग्नेट के। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास एक यू शेप्ड मैग्नेट है। क्या है बच्चों, एक यू शेप्ड मैग्नेट है, है ना। यू शेप्ड मैग्नेट क्या है बच्चों, ये अपने आसपास रखे लोहे के किल को क्या करता है, अट्रैक्ट कर देता है, ठीक है। अभी इसके बारे में हम लोग मैग्नेट के बारे में पढ़ने वाले हैं डिटेल में, क्यों magnetism आता है, है ना, मैग्नेट, और उसके बाद मैग्नेटाइजेशन इंटेंसिटी वगैरह, काई जो आप जानते हो, है ना, ससेप्टिबिलिटी वगैरह सारे फॉर्मूले पढ़ने वाले हैं। और उसके बाद हम लोग जो मैग्नेटिक मैग्नेटिक मटेरियल्स होते हैं, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक, उनके बारे में पढ़ने वाला है। बाकी जो कुछ पहले जो टॉपिक्स है हिस्टेरिसिस वगैरह, ये आप सभी आ, आपके सिलेबस से निकल गया है, तो उससे हम लोग डिस्कस करने वाले नहीं है, ठीक है। तो whatever is there in your syllabus of NCERT will going to cover everything, ठीक है भाई। चलो, तो हमने बता दिया ये मैग्नेट होता है। मैग्नेट बच्चों दो टाइप का होता है, एक परमानेंट मैग्नेट होता है, दूसरा इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है, और एक होता है बच्चों टेम्पोररी मैग्नेट, ठीक है, जो कि इन दोनों के बीच का होता है। चलिए आगे चला जाए। चलिए टाइप्स ऑफ मैग्नेट अगर हम लोग शेप के आधार पर बात करें, ठीक है, शेप के आधार पर बात करें तो एक होता है बच्चों हमारे पास, आप देख सकते हैं यू शेप्ड मैग्नेट है। यू शेप्ड मैग्नेट का एक एंड नॉर्थ होता है, दूसरा एंड साउथ होता है, ठीक। दूसरा है बच्चों अपने पास सर्कुलर मैग्नेट है, ठीक है, सर्कुलर मैग्नेट आप सभी को दिख रहा है, ऊपर नॉर्थ है, नीचे साउथ है। उसके बाद बच्चों अपने पास है क्या, हॉर्स शू मैग्नेट है ना, घोड़े की नाल जैसा शेप होता है, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं हॉर्स शू मैग्नेट कहा था। यू और हॉर्स शू में बस अंतर ये है कि इसका आगे वाला मुंह जो होता है थोड़ा सा चपटा होता है और ये बराबर होता है, ठीक है, यू शेप्ड और हॉर्स शू। और फाइनली देखो अपने पास होता है बच्चों बार मैग्नेट। तो अपनी पूरी कहानी जो घूमने वाली हो बार मैग्नेट के आसपास घूमने वाली है, पूरे चैप्टर में अपने को बार मैग्नेट के बारे में ही पढ़ना है, ठीक है। तो बार मैग्नेट कुछ इस टाइप से होता है, एक छड़ टाइप का होता है जिसमें एक एंड नॉर्थ होता है, दूसरा एंड साउथ होता है, राइट। याद रखना कोई भी मैग्नेट कितना भी उसको पार्ट में ब्रेक कर दो, कितना भी पार्ट में ब्रेक कर दो, अगर आपको लगता है कि अगर मैं इसको यहाँ से ब्रेक कर दूं, अगर मैं इसको यहाँ से ब्रेक कर दूं तो साउथ अलग नॉर्थ अलग, ऐसा नहीं होता बच्चों, वो अपने आप खुद ब खुद एक नॉर्थ और एक साउथ पोल खुद ब खुद उसमें डेवलप हो जाएगा, ठीक है। याद रखिएगा मैग्नेटिक जो मोनोपोल्स होते हैं डज नॉट एग्जिस्ट। जिस तरीके से चार्ज प्लस चार्ज अलग एग्जिस्ट कर सकता है, माइनस चार्ज अलग एग्जिस्ट कर सकता है, उसी तरीके से ये जो मैग्नेटिक मोनोपोल्स है वो एग्जिस्ट नहीं कर सकते, राइट। नॉर्थ अलग साउथ अलग एग्जिस्ट कभी नहीं कर सकते। क्लियर है, समझ गए। चलो आगे बात किया जाए, अब हम लोग बात करते हैं बच्चों बार मैग्नेट की। बार मैग्नेट जरा देखिए आप सभी के स्क्रीन पे ऐसा दिखता है। ये कैसा होता है बच्चों, एक रेक्टेंगुलर पीस ऑफ ऑब्जेक्ट होता है जो कि made up of iron, steel और any other substance that shows permanent magnetic property, right. तो क्या होता है बच्चों, एक आ, लोहे का या फिर स्टील का या फिर कोई ऐसे सब्सटेंस का मिलकर बना होता है जो कि परमानेंट मैग्नेट जैसा प्रॉपर्टी शो करता है, जो कि परमानेंट मैग्नेट जैसा प्रॉपर्टी को शो करता है, उसको हम लोग कहते हैं बार मैग्नेट। रेक्टेंगुलर शेप में होता है। अगर इसके आसपास अगर आप बच्चों लोहे के चूर्ण को, राइट, लोहे के पाउडर को अगर आप लोग इसके आसपास बिखेरते हैं तो ये शेप ले लेता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। कैसा शेप ले लेता है? मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का। अगर इसको आप बच्चों ध्यान से देखेंगे, जो आयरन फिलिंग को अगर ध्यान से देखेंगे तो इसका शेप अगर आपको देखा जाए तो यहाँ पे शेप में आपको ये नजर आता है कि जो भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं बार मैग्नेट में, है ना, वो पोल्स के नज़दीक बहुत ही ज़्यादा डेंस होती है, पोल के नज़दीक बहुत ही ज़्यादा डेंस होती है। मैग्नेट से जैसे जैसे दूर जाते जाएंगे वो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की जो डेंसिटी है वो कम होती जाती है, राइट। यानी कि जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होगा वो पोल्स पे बहुत ही ज़्यादा होता है, राइट। देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा मटेरियल आयरन फिलिंग जुड़ गया, राइट। लेकिन इधर देखो तो ये सब स्पार्सली डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, ठीक है। और यहाँ पे भी क्या है बच्चों, यहाँ पे भी डेंसली डिस्ट्रीब्यूटेड है। समझ में आया कि नहीं है? ठीक है, तो चलो यहाँ पे ये बात समझ में आ गया, यानी कि जो पोल्स होते हैं नॉर्थ और साउथ पोल, वहाँ पे मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बहुत ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा, ठीक। उसके बाद देखो दूर जाने पर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स होती हैं वो दूर चली जाती है, यानी कि मैग्नेट से ऊपर और नीचे जाने पर मैग्नेटिक फील्ड की जो होती है इंटेंसिटी वो क्या हो जाती है, घटती जाती है। उसके बाद तीसरा आप सभी लोग देख सकते हैं कि जो मैग्नेट है, ये बार मैग्नेट है, उसके अंदर, उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो जनरली पैरेलल होती है, नियर अबाउट पैरेलल होती है। कैसी होती है बच्चों? पैरेलल होती है। दिख रहा है क्या आप सभी को? ठीक है, तो अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती है वो पैरेलल होती है। उसके बाद अगला पॉइंट, अगला पॉइंट ये है कि नॉर्थ से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल करके अंदर ही अंदर जा करके साउथ में, साउथ मतलब कि अंदर ही अंदर जा करके क्लोज लूप बना लेती हैं। ठीक है, समझ में आया कि नहीं आया? नॉर्थ से मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकलेंगी, ये देखो निकली, और उसके बाद जो है बच्चों ये जाकर के, ये जाकर के क्लोज लूप बना लेती है। समझ गए? तो नॉर्थ से निकलती है, साउथ में जाकर बना लेती है क्या, क्लोज लूप। तो याद रखना, unlike electric field lines magnetic field lines form close loop. Magnetic field lines क्या बनाते हैं, क्लोज लूप बनाते हैं। क्लियर हो गया बात? ठीक है भाई, समझ में आ रहा है? चलो, तो ये हो गया मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में। नाउ अब हम लोग बात करते हैं properties of magnetic field lines. इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस की प्रॉपर्टीज के बारे में बात कर लिया जाए तो देखिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होते हैं बच्चों, जरा देखें आप सभी के स्क्रीन पे, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या करता है, क्लोज लूप बनाता है, मैंने पहले ही बता दिया। उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड लाइन के किसी भी पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट खींचते हैं तो that tangent will tell you the direction of instant direction of magnetic field at that point, right. इस पर्टिकुलर पॉइंट पर भी मैग्नेटिक फील्ड किस डायरेक्शन में है, राइट। अगर यहाँ पे खींचा तो यहाँ पे टेंजेंट खींच दो, है ना, तो मैग्नेटिक फील्ड आप सभी को इस डायरेक्शन में बताता है, यानी कि, आ, यानी कि the tangent at the point on a magnetic field line tell you the direction of net magnetic field at that particular point. ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर है। उसके बाद जितना ज़्यादा, जितना ज़्यादा नज़दीक रहते हैं magnetic field lines, magnetic field lines बच्चों जितना ज़्यादा नज़दीक रहते हैं उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड होता है। मैग्नेटिक फील्ड लाइन जितना ज़्यादा नज़दीक उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्गर मैग्नेटिक फील्ड रहता है। और उसके बाद अगला पॉइंट है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करते हैं। तो ये बोर्ड के लिए सारे प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे प्रॉपर्टीज लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। All the properties are given here, right. समझ में आ गया? चलिए आगे चला जाए। चलिए अब हम लोग बात करते हैं बच्चों मैग्नेटिक डाइपोल का। Now will talk about magnetic dipole. ये क्या होता है देखिए जरा।
तो ये है बच्चों हमारे पास, आप सभी लोग देख सकते हैं जिस तरीके से हमारे पास इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है, क्या होता है इलेक्ट्रिक डाइपोल होता है जिसमें कि प्लस चार्ज और minus charge equal amount of charge एक डिस्टेंस पे क्या रहते हैं, एक डिस्टेंस पे रखे रहते हैं, जो कि डिस्टेंस बहुत ही कम होता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, डाइपोल कहते हैं, इलेक्ट्रिक डाइपोल कहते थे। प्लस चार्ज माइनस चार्ज एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे रखे रहते हैं, राइट। उसी प्रकार से यहाँ पे हम लोग मैग्नेटिक डाइपोल की बात करेंगे, राइट। तो मैग्नेटिक डाइपोल के लिए बच्चों हम लोग क्या करते हैं कि एक हाइपोथेटिकल चार्ज मान लेते हैं यहाँ पे, राइट। यहाँ पे क्या करना है, हाइपोथेटिकल चार्ज मानते हैं। हाइपोथेटिकल प्लस क्यू एम और minus Q M magnetic charge is assigned to north and south pole, also called a pole strength, right. तो हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे डाइपोल, मैग्नेटिक डाइपोल बताने के लिए क्या करते हैं कि नॉर्थ और साउथ पोल को मैग्नेटिक चार्ज, एक हाइपोथेटिकल, ऐसा कुछ होता नहीं है इसमें, कहीं चार्ज कहीं तुमको नहीं दिखेगा, लेकिन हम लोग एक हाइपोथेटिकल चार्ज मान के चल रहे हैं, राइट। एक हाइपोथेटिकल चार्ज मान रहे हैं कि भैया एक क्यू एम है और साउथ वाला माइनस क्यू एम है, राइट, और इनके बीच का डिस्टेंस कितना है, ट्वेल्व है। तो जो मैग्नेटिक मोमेंट हो जाता है वो Q M into twelve. जिस तरीके से आप लोग पी, पी मतलब डाइप, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, तो P is equal to two Q L होता था, सिमिलरली यहाँ पे भी सेम चीज हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग बोलते हैं बच्चों जो क्यू एम है इसको हम लोग पोल स्ट्रेंथ बोलेंगे। क्या बोलेंगे, पोल स्ट्रेंथ बोलते हैं। नॉर्थ के लिए प्लस का चार्ज और साउथ के लिए माइनस का चार्ज होता है। क्लियर है। चले अगर इसका हम लोग यूनिट की बात करते हैं, इसका अगर हम यूनिट की बात करते हैं, यूनिट ऑफ पोल स्ट्रेंथ और magnetic charge Q M is ampere metre, याद रखना, राइट। जो क्यू एम है, क्यू एम जो है बच्चों, जो पोल स्ट्रेंथ है, इसका जो यूनिट होता है ये होता है सर एम्पियर मीटर। क्या होता है भाई, एम्पियर मीटर इसका स्ट्रेंथ होता है, ठीक है, समझ गए, किसी कोई दिक्कत? चलो उसके बाद the direction of length vector of a bar magnet is defined from the south pole to the north pole. जिस तरीके से वहां पे इलेक्ट्रिक डाइपोल में निगेटिव से पॉजिटिव चार्ज की ओर था, उसी प्रकार से यहाँ पे भी जो एल वेक्टर होगा, लेंथ वेक्टर जो होगा, वो साउथ से नॉर्थ की ओर होता है, राइट। यानी कि जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट होगा, उसका भी डायरेक्शन किधर होगा, साउथ से नॉर्थ होगा, साउथ से नॉर्थ। देख सकते हो यहाँ पे आप सभी लोग देखिए जरा, एक एरो से बनाया गया है यहाँ पे डायरेक्शन। तो this direction you tell, this direction is telling you about the direction of magnetic dipole moment, right. तो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट का भी डायरेक्शन किधर, साउथ से नॉर्थ की ओर होता है। इसकी value Q M into two L होता है। क्यू एम क्या होता है सर, पोल स्ट्रेंथ होता है, और इसकी यूनिट क्या होती है, एम्पियर मीटर होती है, ठीक है। चले आगे बात करते हैं। अब जिस तरीके से आप सभी को पता है कि एक चार्ज के वजह से आर डिस्टेंस पे कोई पॉइंट पी है, वहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड होता है sir one upon four pi epsilon naught Q by R square, ठीक। ये होता है कि नहीं होता? होता है सर। अब हमने को क्या करना है भाई, हमने एक हाइपोथेटिकल कंडीशन माना है मैग्नेटिक मोनोपोल, जो कि हाइपोथेटिकल है, ऐसा एक्चुअली में होता होता नहीं है, ऐसा एक्चुअली में होता नहीं है। तो हमने हाइपोथेटिकल मान लिया कि प्लस क्यू की जगह पे हमारे पास प्लस नॉर्थ है, मतलब जो कि प्लस क्यू एम चार्ज है, इसके वजह से आर डिस्टेंस पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो आपको क्या करना है बच्चों, जो चार्ज क्यू है उसको क्यू एम से रिप्लेस करना है। जो चार्ज क्यू है that will be replaced by Q M, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है that will be replaced by magnetic field, और जो कांस्टेंट होता है one upon four pi epsilon naught, this will be replaced by mu naught upon में फोर पाई, ठीक है, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई। चलो तो यहाँ पर रख दो mu naught upon four pi Q M by R square, this will be the magnetic field, this will be the बच्चा लोग मैग्नेटिक फील्ड हो जाएगा। क्लियर है, ये हो जाएगा हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड। अब मैग्नेटिक फील्ड जो है बच्चों, है ना, magnetic field is away from the pole if it is north pole. तो याद रखना जिस तरीके से प्लस चार्ज की वजह से मैग्नेटिक इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की ओर होता है, प्लस चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड बाहर की ओर होता है, उसी तरीके से जो, आ, नॉर्थ पोल होता है उसके वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड भी किधर होगा, बाहर की ओर होगा, मतलब टुवर्ड्स द साउथ पोल होगा। किधर है भाई, टुवर्ड्स द साउथ पोल होगा, राइट। अगर साउथ पोल इधर होगा तो किधर होगा, टुवर्ड्स द साउथ पोल होगा, ठीक है। समझ गए, समझ गए कि नहीं, मतलब बाहर की ओर होगा। क्लियर है, समझ में आ गया पूरी कहानी, is that clear to everyone बच्चा लोग, ठीक है। चले अगर हम लोग बात करते हैं आगे की ओर, bar magnet cut along the length, अगर हम लोग बार मैग्नेट को लेंथ के अलोंग कट कर देते हैं तब क्या प्रभाव पड़ता है। तो जो पोल स्ट्रेंथ होता है बच्चों, जो हम लोग पोल स्ट्रेंथ की बात करते हैं, ये pole strength nature of material पर डिपेंड करता है और एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड करता है, राइट। जो पोल स्ट्रेंथ यानी कि जो चार्ज क्यूएम है, that charge QM is depending upon the cross sectional area, केवल और केवल क्रॉस सेक्शन एरिया पर डिपेंड करेगा, इस पर डिपेंड करेगा, और किस पे डिपेंड करेगा, इसके मटेरियल पे डिपेंड करेगा। तो मटेरियल के साथ हम लोग छेड़छाड़ कर नहीं सक-, कर नहीं रहे, हम लोग क्या कर रहे हैं, उसका लेंथ कट कर रहे हैं, राइट। तो लेंथ को अगर आप कट भी कर देते हो, अगर आपने इसको लेंथ को कट भी कर दिया, अगर आपने इसको लेंथ को बच्चों कट भी कर दिया, दो पार्ट में काट दिया, राइट, तो दो पार्ट में काटने के बाद जो पोल स्ट्रेंथ रहेगा वो क्यू एम ही रहने वाला है। पोल स्ट्रेंथ क्या रहने वाला है, क्यू एम ही रहने वाला है, है ना, क्योंकि जो क्यू एम होता है वो एरिया का प्रोपोर्शनल होता है। क्या होता है, एरिया का प्रोपोर्शनल, राइट। तो अगर हम लोग याद कर, अब हम लोग क्या करते हैं, इसको ऐसे काट देते हैं। कैसे काट दिया, ऐसे काट दिया, इस प्लेन से काट दिया। देखो क्रॉस सेक्शनल एरिया आधा हो गया कि नहीं हो गया, क्रॉस सेक्शनल एरिया क्या हो गया भाई हमारा, आधा हो गया। क्रॉस सेक्शनल एरिया आधा होने के मतलब जो चार्ज था यानी जो पोल स्ट्रेंथ था वो भी आधा आधा हो जाएगा, क्योंकि अपना जो क्यू होता है बच्चों वो चार्ज जो होता है एरिया के प्रोपोर्शनल होता है और मटेरियल पे डिपेंड करता है, लेंथ से उसको कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो नया चार्ज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, नया चार्ज क्या हो जाएगा, आधा आधा हो जाएगा। क्लियर है, तो जो नया पोल स्ट्रेंथ होगा वो क्या हो जाएगा, आधा आधा हो जाएगा। समझ गए। चलिए अगर हम लोग बात करते हैं, अगर इसको आपने लेंथ के अलोंग काट दिया, इस तरीके से काट दिया, तो काटने के बाद आपका फिर से क्या बन जाएगा, फिर से एक मैग्नेट बन जाएगा, है ना। मैंने बताया था अगर नॉर्थ साउथ के बीच में काटोगे तो नॉर्थ अलग साउथ अलग हो जाए, ऐसा नहीं होता, मैग्नेटिक मोनोपोल नहीं होते हैं, राइट। काट दिया तो फिर से आ गया इसके पास नॉर्थ साउथ, नॉर्थ साउथ आ गया है, तो क्या होगा बच्चों, जो पोल स्ट्रेंथ है वो सेम रहने वाला है। पोल स्ट्रेंथ क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है। क्लियर है, पोल स्ट्रेंथ क्या रहने वाला है, सेम रहने वाला है। लेकिन, लेकिन क्या डाइपोल मोमेंट जो था, जो मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट था वो सेम रहेगा? सर नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि लेंथ हो गई सर आधी, लेंथ हो गई आधी, है ना।
पहले डाइपोल मोमेंट था sir M is equal to Q M into two L, right. अब आपने लेंथ कर दिया आधा, यानी लेंथ होगा केवल एल, तो नया magnetic moment Q M into L ही होगा, राइट। यानी कि पहले की तुलना में जो दूसरा मैग्नेटिक मोमेंट निकला वो क्या हो गया भाई, आधा हो जाता है, है ना। तो मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाता है, डाइपोल मोमेंट जो होता है ये क्या हो जाता है, आधा हो जाता है, ठीक है। मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट क्या हो जाता है, आधा हो जाता है, लेकिन जो पोल स्ट्रेंथ रहता है वो सेम रहता है। क्लियर है, समझ में आ गया बात? किसी कोई दिक्कत बच्चा लोग? यहाँ तक बात क्लियर है सब कुछ, बार मैग्नेट के बारे में पूरी कहानी क्लियर है? चले आगे चला जाए। नाउ आप देखिए, अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि जैसे बच्चों बार मैग्नेट को हम लोग बेंड कर रहे हैं एक सेमी सर्कुलर शेप में, ठीक है। बार मैग्नेट को हमने सेमी सर्कुलर शेप में बेंड कर दिया तो उसके मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट पे क्या प्रभाव पड़ता है। तो देखो यार, बार मैग्नेट है, बार मैग्नेट को बेसिकली हम लोग एक दो पॉइंट से दिखाइए, minus Q M plus Q M, जो कि साउथ पोल है, नॉर्थ पोल है, राइट। अब इसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट क्या है, एम वेक्टर है, तो इसकी वैल्यू क्या होगी सर, इसकी वैल्यू हो जाएगी sir M is equal, capital M is equal to Q M into L. क्या हो जाएगा, क्यू एम इंटू एल होगा कि नहीं होगा, होगा, क्यू एम इंटू एल होगा। या फिर क्यू एम को हम लोग कभी कभी बच्चों एम से भी दिखाते हैं, याद रखना। पोल स्ट्रेंथ को कभी कभी हम लोग स्मॉलर एम से भी दिखाते हैं, ठीक। तो ये हो जाएगा capital M is equal to M into L हो जाएगा अभी इस कंडीशन में, राइट। अब हमने क्या किया, इस बार मैग्नेट को, इस बार मैग्नेट को हमने ऐसे एक से, मतलब आर्क रूप में, है ना, सेमी सर्कुलर आर्क में मोड़ दिया है। सेमी सर्कुलर अगर आर्क में हमने अगर मोड़ दिया तो ये बच्चों ये हमें निकालना, इसका जो नया मैग्नेटिक मोमेंट होगा वो कितना होगा, राइट। तो इनके दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना होगा, अब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बच्चों डायमीटर के बराबर होगा, किसके बराबर होगा, डायमीटर। डायमीटर मतलब टू इंटू रेडियस। अब ये रेडियस कैसे निकलेगा इसका, तो देखो यार आप सभी को पता है ये पूरा लेंथ जो था एल था, पूरा लेंथ कितना था भाई, एल था। अब इस लेंथ को आपने मोड़ दिया सेमी सर्कुलर आर्क में जिसका रेडियस है आर, तो ये किसके आधे आप सर्कमफेरेंस के बराबर नहीं होगा क्या सर, हाफ ऑफ सर्कमफेरेंस होगा ये, ये कितना है, हाफ ऑफ सर्कमफेरेंस। तो यहाँ से सर निकल जाएगा जो रेडियस है वो हो जाएगा एल अपॉन में पाई। रेडियस कितना निकल जाएगा, एल अपॉन में पाई निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चों देखिए जरा डिस्टेंस कितना हो जाएगा, डिस्टेंस हो जाएगा सर इन दोनों के बीच का ये हो जाएगा टू एल अपॉन में पाई। बोलो टू आर मतलब टू एल अपॉन में पाई, ठीक। इनके बीच का डिस्टेंस हो गया टू एल अपॉन में पाई, और चार्ज तो एक क्यू एम ही है, तो कितना हो जाएगा टू एल अपॉन में pi into Q M, right. तो एम एल तो क्या था, एम एल था हमारा पुराना, तो हो जाएगा टू बाई पाई टाइम्स हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। तो क्या हो जाएगा भाई, जो नया, जो नया जो डाइपोल मोमेंट निकलेगा सर, जो नया डाइपोल मोमेंट जो आप निकालोगे, जो नया डाइपोल मोमेंट होगा वो सर पुराने का कितना हो जाएगा, टू बाई पाई टाइम हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया, पुराने कितना हो जाएगा, टू बाई पाई टाइम हो जाएगा। कर सकते हैं सभी लोग, हो जाएगा, किसी कोई दिक्कत बच्चा लोग, चला जाए आगे। चलिए आगे magnetic field due to a bar magnet, bar magnet की वजह से मैग्नेटिक फील्ड। अब देखो जैसे कि आप सभी को पता है बार मैग्नेट किसकी तरह कार्य कर रहा है बच्चों, एक डाइपोल की तरह कार्य कर रहा है, ठीक है। किसकी तरह काम कर रहा है, डाइपोल की तरह काम कर रहा है। तो जिस तरीके से डाइपोल के, इलेक्ट्रिक डाइपोल के एक्सियल पोजीशन पे, इक्वेटोरियल पोजीशन पे और जनरल पोजीशन पे हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते थे, उसी तरीके से हमारा बार मैग्नेट भी एक डाइपोल की तरह काम कर रहा है। तो उसके वजह से एक्सियल पोजीशन पे, इक्वेटोरियल पोजीशन पे और एक जनरल पोजीशन पे हम लोग क्या निकालेंगे, मैग्नेटिक फील्ड निकालेंगे, राइट। तो देखो यार अपने पास एक इस क्या है, बार मैग्नेट है, बार मैग्नेट है, है ना, north pole south pole, north pole south pole, right. इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है एक्स, इसके सेंटर मतलब इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे कोई पॉइंट है पी, यहाँ पे आपको निकालना है what is the magnetic field, right. तो जिस तरीके से आप लोग पता है वहां पर मैग्नेटिक फील्ड क्या होता था sir, one upon four pi epsilon two P by x cube, two P by x cube, right. तो यहाँ पर हो जाएगा one upon four pi epsilon की जगह mu naught upon four pi two P, P की जगह एम होगा, two M by x cube हो जाएगा। सिंपल सा फार्मूला है, याद रख लेना, हो जाएगा। क्लियर है। डेरिवेशन कैसे करेंगे, डेरिवेशन इसका हम लोग आसानी से कर सकते हैं इस तरीके से, राइट। हम लोग जानते हैं कहाँ गया, ये रहा, है ना। इस तरीके से आप लोग डेरिवेशन कर सकते हैं, राइट। इसके वजह से लिखना प्लस उसके वजह से लिखना और सबको सॉल्व कर देना, क्लियर है, आराम से आ जाएगा, है ना। आराम से प्रूव कर सकते हैं इसको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये प्रूव कैसे होता है उसी लिए मैंने अभी तो पूरा राम कहानी आपको समझाया था पूरा, है ना, क्यों हाइपोथेटिकल चार्ज लेकर के चलते हैं हम लोग, क्लियर है। चलिए अगर इसके इक्वेटोरियल पॉइंट पे पूछे, इक्वेटोरियल पॉइंट पे पूछे अगर इसके सेंटर से एक्स डिस्टेंस पे, तो सिंपल होता है बच्चों, क्या होता है, ये होता है mu naught upon four pi M upon x cube, लेकिन माइनस इसलिए लगाया क्योंकि आप सभी को पता है कि यहाँ पे जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है, यहाँ पे जो मैग्नेटिक, सॉरी, यहाँ पे इसका मैग्नेटिक मोमेंट का डायरेक्शन किधर होगा, साउथ से नॉर्थ, साउथ से नॉर्थ होगा, राइट। तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड निकलता है वो अपोजिट डायरेक्शन में निकलता है, किस किधर निकलता है, मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट के डायरेक्शन के अपोजिट में निकलता है, इसलिए इसको हमने दिखाया minus M one max cube से। ये एम वेक्टर है, right. M is equal to क्या हो जाएगा, एम इज इक्वल टू हो जाएगा क्यू एम इंटू इनके बीच का डिस्टेंस टू एल, राइट, क्लियर है। और इसी तरीके से किसी जनरल पॉइंट पे आपसे पूछा जाए कि कोई जनरल पॉइंट है जो कि बच्चों एंगल थीटा बना रहा है, कोई जनरल पॉइंट है जो कि एंगल थीटा बना रहा है, उस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड होता है mu naught upon four pi M upon में एक्स क्यूब, एम अपॉन में x cube under root one plus three cos square theta. क्या नहीं दिख रहा है, लिख देता हूँ यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा mu naught upon four pi M upon में x cube under root one plus three cos square theta, ठीक है भाई। तो ये हो जाएगा अपना वैल्यू। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा, this will be your value, clear है, समझ में आ गया। चलिए तो इस तरीके से इसको हम लोग लिखा जा सकता है, ठीक है, लिख सकते हैं इस तरीके से, ठीक है, लिख सकते हैं, क्या हो जाएगा। चलो तो ये हो जाएगा बच्चों mu naught upon four pi M upon x cube under root one plus three cos square theta, clear है, क्लियर है। चलिए उसके बाद आगे चला जाए, चलो अब हम लोग बात करते हैं bar magnet in an external magnetic field, right. अब बात आती है, हमने बार मैग्नेट की बात कर ली, क्या होता है, कैसे मैग्नेटिक फील्ड होती है उसकी, एक्सियल पे, इक्वेटोरियल पे, जनरल पॉइंट पे, ठीक है, सब कुछ हमने बात कर लिया है, कितनी होती है पूरा पूरा अगर इलेक्ट्रिक फील्ड वाला अगर आपको याद है तो इसका आप लोग आसानी से लिख सकते हैं। बस चार्ज को या फिर जो वहाँ पर डाइपोल मोमेंट पी होता था उसको एम से रिप्लेस कर देना और one upon four pi epsilon naught को mu naught upon four pi से रिप्लेस कर देना, आंसर आ जाएगा। क्लियर। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि जब एक बार मैग्नेट को एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है, राइट, जब हम लोग इसको एक एक्सटर्नल बाहरी मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है, ठीक। चलिए तो बार मैग्नेट आप सभी को पता है क्या होता है बच्चों, स्टील, लोहा या फिर अदर किसी मटेरियल का बना हुआ क्या होता है, अदर किसी मटेरियल का बना हुआ एक आ, मतलब एक ऑब्जेक्ट होता है जो कि एक परमानेंट मैग्नेट की जैसा प्रॉपर्टी दिखाता है, ठीक। चलिए, है ना, तो जब डाइपोल को जब जब मैग्नेटिक जब मैग्नेटिक मतलब जो बार मैग्नेट को अगर हम लोग एक्सटर्नल फील्ड में रखते हैं तो क्या होगा भाई, तो एक तरीके से जिस तरीके से आप सभी को पता है, जब आपने डाइपोल को एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा था तो आपने देखा था टॉर्क लगता है, कुछ ना कुछ वर्क डन होता है, कुछ ना कुछ पोटेंशियल एनर्जी होता है, तो वहाँ पे भी यहाँ पे भी मतलब सेम चीज़ होने वाला है, राइट है। तो देखो जब आप लोग क्या करते हैं बच्चों, जब हम लोग क्या करते हैं एक डाइपोल को, यानी कि जो अपना बार मैग्नेट है नॉर्थ साउथ, ठीक है, इसको आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड मतलब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड मतलब ये होता है बच्चों धरती के मैग्नेटिक फील्ड में, राइट। कहाँ रखा है आपने, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में, क्योंकि आप सभी को पता है अर्थ के कोर में क्या है बच्चों, मॉल्टेन निकिल फेरस है, जिसकी वजह से क्या होता है अर्थ में Magnetism की प्रॉपर्टी आती है। अर्थ में, अर्थ के Magnetism की वजह से क्या होता है, जो मैग्नेटिक कंपास होता है बच्चों घूम जाता है, मैग्नेटिक कंपास घूम करके एक डायरेक्शन में आ जाता है। तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि उसको हम लोग रखते हैं एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में जो कि अर्थ का है। उस अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर क्या होता है, उसके ऊपर टॉर्क लगता है और जिसकी वजह से क्या होता है बच्चों, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाकर के अलाइंड हो जाता है, ठीक। तो उसी प्रकार से यहाँ पे अगर आप किसी बार मैग्नेट को, राइट, जब किसी बार मैग्नेट को अगर आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो उसके ऊपर भी क्या लगेगा, एक टॉर्क लगता है, ठीक है। अभी टॉर्क की वैल्यू कितनी हो जाती है, तो जिस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड में, जिस तरीके से इलेक्ट्रिक फील्ड पे जो टॉर्क होता था वो होता था बच्चों torque is equal to P E sine theta. Torque क्या होता था, पी ई साइन थीटा। उसी प्रकार से यहाँ पे जो होता है बच्चों वो क्या होता है, एम बी साइन थीटा। क्या होता है, torque is equal to, torque is equal to क्या हो जाएगा, एम बी साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। टॉर्क इज इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, एम बी साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। इसका डेरिवेशन कोई ज़रूरत नहीं है, याद कर लो फार्मूला बस। टॉर्क मतलब मतलब डाइपोल को जब हम लोग रखते हैं मैग्नेटिक फील्ड में, बाकी कुछ करना नहीं है, आराम से बस देख लो, है ना भाई। ये इस पर फोर्स कितना लगेगा, अगर इसको हमने बोल दिया क्यू एम, है ना, इस पर फोर्स लगेगा क्यू एम इंटू बी, ये डिस्टेंस हो जाएगा टू एल साइन थीटा, है ना। तो यहाँ से टॉर्क जीरो कर लो तो ये आराम से आ जा रहा है M B sine theta, right है। तो कोई डेरिवेशन करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस फार्मूला याद रखिए, tau is equal to M B sine theta हो जाएगा। उसके बाद अगर potential energy of bar magnet in a electric magnet, अगर हम लोग बात करते हैं अगर हम लोग बात करते हैं, अगर इलेक्ट्रिक फील्ड में पोटेंशियल एनर्जी की अगर बात करें तो वहाँ पे पी कॉस थीटा होता था। लेकिन अगर आप मैग्नेट की बात करें, अगर बार मैग्नेट को रखते हो तो बस पी की जगह बी रख दो, सॉरी पी की जगह एम रख दो, है ना। डाइपोल मोमेंट मतलब इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट पी की जगह पे मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट एम रख दीजिए, इलेक्ट्रिक फील्ड ई की जगह पे मैग्नेटिक फील्ड बी रख दीजिए, राइट। तो यहाँ पे जो पोटेंशियल एनर्जी है उसका फार्मूला निकल के आ जाएगा क्या, ये हो जाएगा माइनस का एम बी कॉस थीटा। क्या हो जाएगा, माइनस का M B cos theta. This will be your potential energy, right, this will be your potential energy और this will be your torque. चलो उसके बाद हमने देखा कि हमारा जो फार्मूला निकल के आ रहा है tau is equal to M B sine theta, right. तो जब theta is equal to zero रहे, यानी कि अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड से अगर हमारा ये डाइपोल अलाइंड है तो थीटा जब जीरो डिग्री है तो जो टॉर्क लगेगा कोई भी टॉर्क नहीं लगेगा उसके ऊपर। जब आप नीडल को, मैग्नेटिक कंपास को ऑलरेडी मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ में रख रहे हो तो घूमेगा क्यों, क्यों घूमेगा, नहीं घूमेगा, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा, राइट। तो ये हो जाएगा बच्चों उस टाइम पे टॉर्क मिनिमम लगता है और उस, उस समय पोटेंशियल एनर्जी भी क्या होती है, मिनिमम होती है, जो कि माइनस एम बी के बराबर हो जाएगी, राइट। कॉस जीरो मतलब वन। जब आप इसको बिल्कुल परपेंडिकुलर नब्बे डिग्री पर रखते हो, राइट, तो तुरंत हमारा डाइपोल, जो तुरंत हमारा मैग्नेटिक कंपास है वो तुरंत घूम जाता है, तुरंत घूम जाए तो मतलब इस कंडीशन में मैक्सिमम टॉर्क लगता है, राइट। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो टॉर्क लगेगा टॉर्क हो जाएगा tau max is equal to M B. और इस कंडीशन में, इस पर्टिकुलर कंडीशन में इसके पास कोई भी पोटेंशियल एनर्जी नहीं होती, राइट। इस कंडीशन में कोई भी उसके पास पोटेंशियल एनर्जी नहीं होती है, है ना। Tau U is equal to zero हो जाएगा। और उसके बाद अगर आप वन एटी डिग्री पे अगर इसको रख रहे हो, कहाँ पर रख रहे हो, वन एटी डिग्री पे रख रहे हैं, राइट, वन एटी डिग्री पे रख रहे हैं, तो इस कंडीशन में भी टॉर्क तो जीरो होगा क्योंकि अलाइंड है, तो टॉर्क तो जीरो हो गया, लेकिन जो पोटेंशियल एनर्जी होगा वो मैक्सिमम होगा। पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होगा, इसका मतलब ये है कि ये अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में है। क्या है बच्चों, अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में है। अनस्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब ये है कि अगर इसको आप लोग थोड़ा सा भी झटका दिए तो पूरा घूम जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, बात क्लियर है यहाँ तक, किसी कोई डाउट बच्चा लोग? ठीक है, चले। तो ये हो गया बार मैग्नेट को हमने एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखा तो हमने क्या निकाल लिया, टॉर्क निकाल लिया, कितना उसके ऊपर टॉर्क लग रहा है और कितना उसकी पोटेंशियल एनर्जी है। टॉर्क में एम बी साइन थीटा रखना है और पोटेंशियल एनर्जी में एम बी कॉस थीटा रखना है। क्लियर है? चले, इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं बच्चों की कितना वर्क डन किया जाता है डाइपोल को मैग्नेटिक फील्ड में घुमाने पर। थीटा वन से आपने इसको थीटा टू पर घुमा दिया, दिख रहा है कि आप सभी को स्क्रीन पे हमने हमारे पास एक बार मैग्नेट था जिसको हमने थीटा वन से थीटा टू डिग्री तक घुमा दिया, राइट। तो क्या हो गया बच्चों, हमारे पास कुछ न कुछ तो काम करना ही पड़ा होगा, राइट, कितना कुछ हमें कुछ काम करना पड़ा होगा। तो ये काम कितना होता है, तो this work done is basically M B cos theta two minus cos theta one, right, cos theta two minus cos theta one हो जाता है, यानी कि basically change in the potential energy, right. क्या हो जाएगा, change in the potential energy. शुरुआत में potential energy cos theta one, बाद में कॉस थीटा टू, राइट। तो चेंज कितना हुआ, तो M B cos theta two minus M B cos theta one, clear है। बस, यानी कि जो भी वर्क डन आप लोग कर रहे हैं, है ना, कितना वर्क डन आपसे किया गया है ना घुमाने में, सॉरी घुमाने में आपसे कितना वर्क डन किया जाता है, डब्ल्यू एक्सटर्नल जो है बच्चों, डब्ल्यू एक्सटर्नल जो निकल रहा है आपका, ये क्या होगा, डब्ल्यू एक्सटर्नल क्या होता है sir, change in the potential energy, change in the potential energy. जब बाहर का कोई व्यक्ति कार्य करता है तो change in the potential energy के बराबर होता है उसके द्वारा वर्क डन, राइट। तो यानी कि क्या हो जाएगा sir, final minus initial, final क्या हो गया minus M B cos theta two, right, और इनिशियल क्या हो गया minus M B cos theta one, right. इसको अगर माइनस एम बी कॉमन ले लेंगे तो आ जाएगा minus M B cos theta two minus cos theta one, this will be equal to delta U, right. तो बस वही है, अगर आपको पोटेंशियल एनर्जी का फार्मूला पता है तो एक पहले पॉइंट पे पोटेंशियल एनर्जी निकाल लो, दूसरे पॉइंट पे निकाल लो और दोनों का अंतर निकाल लो, तो वही अंतर किसके बराबर हो जाएगा, वर्क डन के बराबर हो जाएगा। क्योंकि आप सभी को पता है वर्क एनर्जी थ्योरम से कि क्या होता है, change in the kinetic energy will be, मतलब change in the kinetic energy या फिर, अ, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी से आप सभी लोग जानते हैं कि शुरुआत का एनर्जी बाद के एनर्जी के बराबर होता है, है ना, शुरुआत की एनर्जी बाद की एनर्जी के बराबर होता है, प्लस में एक्सटर्नल वर्क डन कुछ होता है तो उसको भी जोड़ लेना साथ में, ठीक है। तो देखो यार, आपने एक्सटर्नल वर्क डन किया है, राइट। अभी एक्सटर्नल वर्क डन जो कर रहे हो आप सभी लोग, ये work done change in the kinetic plus change in the potential के बराबर होना चाहिए। तो काइनेटिक में कोई भी चेंज नहीं होता क्योंकि हम लोग इसको आराम आराम से घुमाते हैं। कैसे घुमाते हैं, आराम आराम से घुमाते हैं ताकि इसकी काइनेटिक एनर्जी में कोई भी चेंज ना आए, राइट। तो डेल्टा के जो होता है जीरो होता है, पोटेंशियल एनर्जी में जो चेंज होगा वही एक्सटर्नल डब्ल्यू एक्सटर्नल के बराबर हो जाता है, ठीक है, क्लियर है। जब लेकिन internal work done, internal work done मतलब what is the work done by the magnetic field, magnetic field ने कितना काम किया, अगर वो आपसे पूछ दे, है ना भाई, कि मैग्नेटिक फील्ड ने कितना काम किया, अगर वो आपसे पूछ रहा है तो भैया एक्सटर्नल का माइनस कर दीजिए, राइट। तो यहाँ पे माइनस वाला हटा दो तो हो जाएगा प्लस में आंसर आ जाएगा, यानी कि माइनस का डेल्टा यू, राइट। क्योंकि एक्सटर्नल वर्क डन जो होता है डब्ल्यू एक्सटर्नल, बाहरी व्यक्ति हमारे द्वारा जो कितना काम किया जा रहा है, राइट, हमारे द्वारा किया गया काम चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर होता है, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होता है, लेकिन पॉजिटिव में। लेकिन इन जो मैग्नेटिक फील्ड यानी कि मैग्नेटिक फील्ड ने जो काम किया that work done is internal work done और that is equal to minus of delta U. क्या होता है, माइनस ऑफ डेल्टा यू के बराबर होता है। समझ गए, क्लियर है, बात सही है कि नहीं, ठीक है। तो साइन का याद रखना, साइन कन्वेंशन याद रखेंगे, ठीक है। चले अब हम लोग बात करते हैं यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड की। तो जिस तरीके से यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड होता था, है ना, यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड मतलब ऐसा रीजन जहां पे हर एक पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों बराबर है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, है ना, यहाँ पे भी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दिखाए गए हैं जो कि पैरेलली रखे गए हैं, इक्वली स्पेस्ड है, इनके बीच का डिस्टेंस भी क्या है बच्चों, बराबर है, राइट। तो इसको हम लोग कहते हैं यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड, इसके हर एक पॉइंट पे, पॉइंट ए ले लो, पॉइंट बी ले लो, पॉइंट सी ले लो, किसी भी पॉइंट पे जो मैग्नेटिक फील्ड की जो इंटेंसिटी होगी that will be equal and that will be in the same direction, जो कि आप सभी को दिख रहा है इस डायरेक्शन में, राइट। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड की, तो नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में जरा देखें कि जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स रहेंगी वो पैरेलल नहीं रहेंगी, वो कभी डेंस होंगी तो कभी रेयर हो जाएंगी, मतलब स्पार्सली हो जाएंगी, कभी डेंस हो जाएंगी। क्लियर है? जैसे कि आप देख सकते हैं पॉइंट ए, पॉइंट बी और पॉइंट सी। पॉइंट सी पे मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है बहुत दूर दूर है, तो पॉइंट सी पे जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो बहुत कम होगा, पॉइंट ए पे उसके बाद होगा और पॉइंट सी पे सबसे ज़्यादा होगा, पॉइंट बी पे जो होगा सबसे ज़्यादा होगा, क्योंकि पॉइंट बी पे मैग्नेटिक फील्ड्स ज़्यादा नज़दीक नज़दीक हैं। क्लियर है? ठीक है, तो ये हो गया यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। समझ गए? किसी कोई दिक्कत? ठीक है, समझ में आ रहा नहीं आ रहा? चलो, same to same electric field वाला जो भी हमने पढ़ा था सेम टू सेम यहाँ अप्लाई हो रहा है और कुछ भी नहीं है। ठीक है, कुछ भी नया नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग। ठीक है, चलो नाउ अब हम लोग बात करते हैं dipole in a non uniform magnetic field. जब डाइपोल को बच्चों हम लोग नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो होता क्या है, होता क्या है कि जब डाइपोल को हम लोग नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो देखिए इसको अगर मैंने बोल दिया इसका चार्ज है क्यू एम, तो इसके ऊपर फोर्स लगेगा Q M into B vector, है ना। लेकिन यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, अलग होगा, तो बी वन बोल दो। यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड अलग है, minus Q M into B two, right, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म नहीं है, अलग अलग है। यहाँ पे कुछ अलग वैल्यू होगा, यहाँ पे कुछ अलग वैल्यू होगा, तो Q M into B one, Q M into B two. तो भैया देख सकते हैं जो इस पे लगने वाला जो फोर्स है वो बराबर नहीं होंगे, है ना। तो जब एक डाइपोल को नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है तो नेट फोर्स बराबर नहीं होता है, नेट मतलब नेट फोर्स जीरो नहीं होता है और टॉर्क भी जीरो नहीं होता है, क्योंकि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है वो that is your time varying magnetic field, मतलब टाइम के हिसाब से मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है, तो अपना जो फोर्स होगा इस पे लगने वाला जीरो नहीं होगा, राइट। अदरवाइज अगर अपने पास यही यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होता, चलो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होता तो चार, देखो मैग्नेटिक फील्ड बराबर क्यू एम इंटू बी और Q M into B, right. तो देखो फोर्स दोनों पे क्या लग रहा है, बराबर लग रहा है, अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा है, इस पे इधर, इस पे इधर, तो फोर्स बराबर है लेकिन अपोजिट में, तो नेट फोर्स कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। भले टॉर्क आएगा लेकिन नेट फोर्स जीरो हो जाएगा। लेकिन इस कंडीशन में, इस कंडीशन में भैया अपने पास एक फोर्स इधर लग रहा है, निगेटिव चार्ज है तो फोर्स इधर लगेगा और लगेगा, ठीक है। तो नेट फोर्स भले अपोजिट डायरेक्शन में है बट, बट उनकी वैल्यू अलग अलग है, इसलिए नेट फोर्स जीरो नहीं होगा और टॉर्क भी जीरो नहीं होगा। क्लियर है? चलिए अब अपन लोग चलते हैं अगला topic, solenoid as a bar magnet. अब सोलेनॉइड किस तरीके से बार मैग्नेट की तरह काम करता है, चलो तो सोलेनॉइड क्या होता है बच्चों, सोलेनॉइड क्या होता है, एक टाइप का इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है। एक टाइप का क्या होता है बच्चों, इलेक्ट्रोमैग्नेट होता है, जो कि हेलिकल कॉइल है ना, हेलिकल कॉइल ऑफ वायर को लेकर बनाया जाता है, जिसका लेंथ जो होता है बच्चों वो सब्सटेंशियली जो लार्ज होता है एज कंपेयर टू डायमीटर, ठीक है। तो एक सोलेनॉइड यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं ऐसा दिखता है, जो कि एक हेलिकल कॉइल होता है, तार का बना होता है, जिसकी लंबाई इसके डायमीटर की तुलना में बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। और इसमें जब इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं तो ये मैग्नेटिक फील्ड भी पैदा करता है। इसमें हम लोग इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक करंट पास करा रहे हैं प्लस से माइनस की ओर, राइट।
प्लस माइनस हो गया तो प्लस से माइनस की ओर हम लोग इसमें क्या फायदा कराना है भाई, प्लस से माइनस की ओर इसमें हमने क्या फ्लो कराया, करंट फ्लो कराया। तो करंट जैसे ही फ्लो कराते हैं तो ये मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी उत्पन्न करता है और ये मैग्नेटिक जो प्रॉपर्टी होती है मैच करता है किससे, बार मैग्नेट से। आप सभी लोग देख सकते हैं जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं सेम टू सेम मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है, किसके साथ, बार मैग्नेट के साथ। देखो इसी सेम टू सेम सेम होता है ना, यहाँ पे देखो ज़्यादा होता है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस, यहाँ पे ज़्यादा होता है, इधर इधर कम होता है, ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा, ठीक। तो सेम टू सेम बच्चों किसकी तरह काम करता है, किसकी तरह काम करता है, ये बार मैग्नेट की तरह काम करता है, राइट। इसीलिए हम लोग कहते हैं solenoid as a bar magnet. मान लीजिए इसमें जो नंबर ऑफ टर्न्स है बच्चों कैपिटल एन है, इसका एरिया है कैपिटल ए, मतलब ये cross sectional area capital A. तो यहाँ पे अगर आपको मैग्नेटिक मोमेंट इसका पूछा जाए, जिस तरीके से बार मैग्नेट होता है, जिस तरीके से बार मैग्नेट होता है उसका मैग्नेटिक मोमेंट कैपिटल एम होता है, उसी प्रकार से इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा बच्चा लोग, इसका जो मैग्नेटिक मोमेंट होगा that will be sir number of turns into कितना करंट पैदा कर रहे हैं into cross sectional area A. बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला याद कर लो। तो एम वेक्टर एम जो हो जाएगा, जो मैग्नेटिक मोमेंट जो होगा वो सोलेनॉइड का क्या होगा, एन आई ए होता है, नंबर ऑफ टर्न्स इंटू कितना करंट इंटू कितना एरिया है इसका क्रॉस सेक्शन। समझ में आ गया, किसी कोई दिक्कत यहाँ तक, बात क्लियर है, क्लियर है बात? चलिए, तो this is your magnetic moment, magnetic field नहीं लिखा मैंने, मैग्नेटिक मोमेंट है ये, ठीक है। चलिए नाउ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो सोलेनॉइड का जो मैग्नेटिक मोमेंट है, सोलेनॉइड का जो मैग्नेटिक मोमेंट है बार के मैग्नेटिक मोमेंट के बराबर होता है, राइट। तो मतलब कि बार के मैग्नेटिक मोमेंट से आप इसको कंपैरिजन कर सकते हैं। The magnetic moment of bar magnet is equal to the magnetic moment of an equivalent solenoid that produces the same magnetic field, right. तो बार मैग्नेट, ये जो बार मैग्नेट है और जो सोलेनॉइड है, ये दोनों बराबर होंगे जब इन दोनों के द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रहा हो उसकी इंटेंसिटी बराबर हो, राइट। तो इस तरीके से आप लोग सेम टू सेम फार्मूला लगा सकते हैं, है ना। इसको जो भी आपने फार्मूला पढ़ा था एक्सियल पॉइंट पे, इक्वेटोरियल पॉइंट पे, जनरल पॉइंट पे, या फिर टॉर्क का जो फार्मूला पढ़ा, या फिर वर्क डन का जो भी फार्मूला आपने पढ़ा, वहाँ पे बस उसके एम के जगह पे इसका एम रख देना है, ठीक है। इसके एम के जगह पे इसका मैग्नेटिक मोमेंट रख देना है, एम की वैल्यू बस चेंज हो जाएगी, बाकी कुछ नहीं रहना, राइट। तो यहाँ पे बस सोलेनॉइड वाला आ जाएगा, ठीक है। पूरी कहानी क्लियर है क्या? ठीक है। अगर आपको लिखना है भाई magnetic field at axial point क्या लिखोगे, म्यू नॉट अपॉन में फोर पाई और टू एम, एम किसका होगा, सोलेनॉइड का होगा भाई, अपॉन में आर क्यूब। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, क्लियर है। इस तरीके से आप लोग लिख देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से बच्चों हमारा जो सोलेनॉइड होता है वो किसकी तरह काम करता है, बार मैग्नेट की तरह काम करता है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं Gauss law of magnetism, right. Gauss law of magnetism, ये सिंपल सा बात है यही कि बच्चों जिस तरीके से गॉस लॉ ऑफ स्टैटिक था कि एक क्लोज लूप से गुजरने वाला जो नेट फ्लक्स होता है, क्लोज लूप से गुजरने वाला जो नेट फ्लक्स होता है वो कितना होता है, क्यू नॉट, मतलब Q enclosed by epsilon naught होता है। कितना होता है, Q enclosed by epsilon naught होता है। लेकिन गॉस लॉ ऑफ magnetism ये कहता है कि net magnetic flux through any close surface, किसी क्लोज सरफेस से गुजरने वाला जो नेट मैग्नेटिक फ्लक्स होता है वो कितना होता है, तो सर वो होता है जीरो, राइट। तो नेट मैग्नेटिक फ्लक्स यानी कि फाई बी, बी मतलब magnetic field, right, phi B is equal to whole integral B dot D should be equal to zero for a close surface, for a close surface. ऐसा क्यों होता है सर? ऐसा इसलिए होता है बच्चों क्योंकि जो मैग्नेटिक मोनोपोल्स होते हैं वो डू नॉट एग्जिस्ट। जैसे कि अगर आप लोग बात करिए, जैसे कि अगर आपके अंदर, इसके अंदर अगर मैंने चार्ज रख दिया है ना, चार्ज रख दिया इसके अंदर, दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं, ठीक है। इसके अंदर मैंने चार्ज रख दिया, अब दिख रहा है? हाँ ठीक है, दिख रहा है। इसके अंदर मैंने चार्ज रखा, देखो प्लस चार्ज रख सकते हैं क्या सर? बिल्कुल रख सकते हैं। प्लस चार्ज रखेंगे तो अपने पास इलेक्ट ओ फ्लक्स आ जाएगा क्यू अपॉन में एप्सिलॉन नॉट। माइनस चार्ज रखेंगे तो भी आ जाएगा माइनस क्यू अपॉन में एप्सिलॉन नॉट, राइट। लेकिन, लेकिन क्या इसी तरीके से हम लोग केवल और केवल नॉर्थ पोल रख सकते हैं क्या? केवल और केवल नॉर्थ पोल नहीं रख सकते, राइट। केवल और केवल साउथ पोल रख सकते हैं क्या? नहीं रख सकते, ठीक। कभी भी मैग्नेट को रखेंगे तो उसके साथ अपना हमेशा नॉर्थ और साउथ दोनों रहेगा। नॉर्थ साउथ हमेशा दोनों रहने का मतलब क्या है, प्लस क्यू और माइनस क्यू हमेशा रहेगा। तो भैया नेट चार्ज तो जीरो है। इसी वजह से, इसी वजह से क्लोज सरफेस से जो नेट मैग्नेटिक फ्लक्स होता है, क्लोज सरफेस से जो नेट मैग्नेटिक फ्लक्स होता है बच्चों, वो क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? क्लियर है। और उसके बाद अगर दूसरा एग्जांपल समझिए कि अगर आप लोग इसके, इसको अगर इस सरफेस को, क्लोज सरफेस को एक एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो जितना नंबर आप electric magnetic field lines enter करेंगी उतना ही number of magnetic field lines क्या हो जाएंगे, बाहर निकल जाएंगे। तो इस कंडीशन में भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक बात, ठीक है। तो गॉस लॉ ऑफ magnetism बच्चों यही कहता है कि किसी भी क्लोज सरफेस से गुजरने वाला टोटल मैग्नेटिक फील्ड लाइंस जो होता है वो क्या होता है, जीरो होता है, यानी whole integral B dot D A, क्या बोलेंगे, B dot D A is equal to zero. Reason आप सभी लोग बता देंगे क्योंकि इसका जो मैग्नेटिक मोनोपोल होता है वो एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, ठीक है। चला जाए आगे, चलो आगे चलते हैं। हम लोग अब बात करते हैं कॉज ऑफ magnetism, राइट, कि आखिर में क्या कारण है, क्या कारण है कि जो ये मटेरियल्स है ये magnetism दिखा रहे हैं। क्या कारण है कि ये जो मटेरियल्स है, है ना, जैसे कि लोहा हो गया, लोहे आपने आपने निकल लिया या फिर कोई भी अदर मटेरियल का लेकर के आपने बार मैग्नेट बना दिया, तो आखिर में क्या कारण है, ऐसा magnetism क्यों आ रहा है?
क्यों है उसके अंदर Magnetism, राइट। तो बच्चों उसके अंदर Magnetism को समझने के लिए आप सभी को पता होना चाहिए कि इस दुनिया में जो भी पदार्थ है, इस दुनिया में जो भी पदार्थ है वो पदार्थ किससे मिलकर के बना है? पदार्थ मिलकर के बना है बच्चों इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन से। बेसिकली एटम से मिलकर बना है और एटम्स के अंदर क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं। अब आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन जो होता है न्यूक्लियस के चारों ओर एक पाथ पे चक्कर लगाता है, लगाता है कि नहीं लगाता बताओ? न्यूक्लियस के चारों ओर एक पाथ पे चक्कर लगाता है इलेक्ट्रॉन, ठीक। अब जब electron is a charge, electron is a charge, electron जब घूमेगा पाथ पे तो आपको लगता नहीं है कि इलेक्ट्रॉन की वजह से कुछ करंट पैदा होता है। इसको मैंने डिराइव भी कराया था, याद करो Magnetism वाले चैप्टर पे, राइट है, मूविंग चार्ज एंड Magnetism पे, राइट। तो देखो इलेक्ट्रॉन जो होता है बच्चों, इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है? इलेक्ट्रॉन देखो घूम रहा है, इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है? न्यूक्लियस के चारों ओर घूम रहा है। उसके घूमने की वजह से क्या होगा? कुछ ना कुछ करंट पैदा हुआ होगा, कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन की वजह से कुछ ना कुछ करंट पैदा हुआ होगा, क्योंकि चार्ज घूम रहा है, चार्ज घूमने की वजह से करंट पैदा होता है। और जब एक लूप में अगर करंट आ गया, भाई अगर इलेक्ट्रॉन इधर घूम रहा है तो करंट किधर फ्लो होगा? इस डायरेक्शन में। तो अगर करंट फ्लो हो गया एक लूप में तो आप सभी को पता है करंट फ्लो होने की वजह से सेंटर में मैग्नेटिक फील्ड आता है कि नहीं आता? सर आता है। इसकी वैल्यू भी आप सभी को पता होगा, mu naught N I by two R होता है। बोलो पता है कि नहीं पता है यार? ठीक है, mu naught N by two R, right. तो अगर मैग्नेटिक फील्ड आया तो मैग्नेटिक मोमेंट भी आ जाता है, मैग्नेटिक मोमेंट भी आ जाता है, जिसकी वैल्यू होती है कितना? अगर इलेक्ट्रॉन फ्लो हुआ, इलेक्ट्रॉन फ्लो होने की वजह से करंट आ गया आई और इसका एरिया होगा ए, तो ये हो जाएगा बच्चों इसके पास मैग्नेटिक मोमेंट। क्या हो जाएगा इसका? क्या हो जाएगा? Magnetic moment capital M vector, right. Clear है। अब उसके घूमने के डायरेक्शन पे आप सभी लोग बात कर लेंगे कि घूमने के डायरेक्शन पे उसका मैग्नेटिक मोमेंट किधर होता है, वो बात अलग है। तो आप सभी लोग समझ सकते हैं कि हर एटम में क्या इलेक्ट्रॉन है, हर एटम में इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, घूमने की वजह से क्या आ रहा है, मैग्नेटिक मोमेंट आ रहा है। अब ये बहुत सारे इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, बहुत सारे एटम्स हैं, तो इन सभी को मिला करके कुछ न कुछ, कुछ न कुछ हर एक मटेरियल अपने अंदर मैग्नेटिक प्रॉपर्टी रखता है। मजा आया कि नहीं आया? समझ में आ गया पूरी कहानी कि आखिर में Magnetism कहाँ से पैदा हो रही है, ठीक है। तो आप सभी को पता है कि this is generated due to the orbital motion of electron, due to which आप सभी लोग समझ सकते हैं कि क्या होगा, करंट पैदा हो गया, करंट की वजह से मैग्नेटिक मोमेंट ऑफ न्यूक्लियस आ जाता है। क्लियर है, पूरी कहानी क्लियर हो गया। चलो अब हम लोग चलते हैं आगे, magnetic material in external field, right. अब हम लोग एक मैग्नेटिक मटेरियल को एक्सटर्नल फील्ड में रखते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है। चलो तो देखो यार, अभी हम लोग बात करते हैं, अभी हम लोग कोई एक्सटर्नल फील्ड नहीं लगाए हैं, राइट। अभी हमारे पास कोई भी एक्सटर्नल फील्ड नहीं है, हमारे पास एक पैरामैग्नेटिक मटेरियल है। पैरामैग्नेटिक मटेरियल मतलब ऐसा, देखो हर एक मटेरियल में आप सभी को मैंने बताया कि कुछ ना कुछ उसका डाइपोल मोमेंट होता है, कुछ ना कुछ उसका मैग्नेटिक मोमेंट होता है। बहुत सारे, बहुत सारे एटम्स हैं, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, बहुत सारे न्यूक्लियस हैं, राइट। तो क्या होगा, हर एक न्यूक्लियस के करस्पॉन्डिंग बहुत सारे क्या होंगे भाई, बहुत सारे डाइपोल मोमेंट्स होंगे। वो डाइपोल मोमेंट्स क्या होंगे, इधर उधर इधर उधर इधर उधर अलाइंड होंगे, किसी का डायरेक्शन इधर इधर उधर देख रहे कि नहीं देख रहे, राइट। तो अभी नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा बच्चों, नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा कि अगर आप लोग नेट मैग्नेटिक मोमेंट की अगर बात करें, नेट मैग्नेटिक मोमेंट की बात करें तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट होता है जीरो। नेट मैग्नेटिक मोमेंट होता है जीरो। अभी नॉर्मल कंडीशन में लोहा, अगर अब तुम्हारे पास लोहा है, लोहा का तुम जाकर मतलब लोहे के पास एक दूसरा लोहा ले जाओगे तो क्या चिपकेगा? नहीं चिपकेगा। क्या होगा? नहीं चिपकेगा, राइट। क्यों, क्यों नहीं चिपक रहा है? क्योंकि क्या उसके पास मैग्नेटिक मोमेंट नहीं है? है, मैग्नेटिक मोमेंट है उसके पास, लेकिन अगर देखा जाए सारे मैग्नेटिक मोमेंट का अगर समेशन किया जाए तो जीरो आ जा रहा है। मैग्नेटिक मोमेंट तो है लेकिन मैग्नेटिक मोमेंट कितना हो जा रहा है? जीरो हो जा रहा है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? क्लियर है। तो अभी जब हमने क्या किया, जब हमारे पास कोई भी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो उस कंडीशन में जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है मटेरियल का वो कितना है भाई? जीरो है। कितना है? जीरो है, राइट है, क्लियर। देख सकते हो एक इधर है, एक इधर है और एक इधर है, राइट। इस कंडीशन में नेट मैग्नेटिक फील्ड कितना? जीरो हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं है? बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए, ये है पैरामैग्नेटिक मटेरियल। पैरामैग्नेटिक मटेरियल अभी हम लोग बात करेंगे क्या होता है अभी आगे में, ठीक है। चलिए, तो ये देखो, लेकिन अगर हमने क्या किया, अभी देखो इसी सेम मटेरियल को, इसी सेम मटेरियल को हमने एक स्ट्रॉन्ग मैग्नेट नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में इसको रख दिया, नॉर्थ और साउथ पोल के बीच में रख दिया, तो आप सभी को पता है नॉर्थ से साउथ की ओर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस गुजरेंगी। अब इसके वजह से क्या होगा, जैसा कि आप सभी को पता है कि डाइपोल को, जब डाइपोल को एक एक्सटर्नल फील्ड में रखते तो घूम जाता है। क्या हो जाता है? घूम जाता है, क्योंकि उसके ऊपर लगता है torque. Similarly, similarly paramagnetic material के अंदर बहुत सारे क्या है, बहुत सारे डाइपोल्स हैं, राइट। जब इसको आप एक्सटर्नल फील्ड में रखेंगे तो इसके फील्ड के अलोंग ये क्या हो जाएंगे, अलाइंड हो जाएंगे। देखो क्या हो गए, देखो इस फील्ड के अलोंग क्या हो रहा है, अलाइंड हो गए, मतलब कुछ कुछ अलाइंड हो जाएंगे, कुछ कुछ ट्राई कर रहे हैं, कुछ कुछ नहीं भी हो पाएंगे, राइट। तो देखो जरा क्या हो रहा है, अलाइंड हो गए। अब देखो, अब देखा जाए तो अभी जो हमारा मैग्नेटिक मोमेंट नेट देखा जाए तो नेट जीरो नहीं होगा, क्योंकि एक ही डायरेक्शन में हो गए, एक डायरेक्शन में जीरो कैसे हो सकता है भाई, सारे जुड़ जाएंगे, राइट। तो अभी इस कंडीशन में जो मैग्नेटिक मोमेंट है बच्चा लोग वो क्या है, जीरो नहीं है, ठीक है। तो यही है बात बच्चों, यही होता है जब किसी मैग्नेटिक मटेरियल को, जब किसी मैग्नेटिक मटेरियल को आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो क्या होता है, उसके अंदर, उसके अंदर कुछ ना कुछ Magnetism की प्रॉपर्टी आ जाती है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं, लोहे को एक चुंबक के नज़दीक में आप हमेशा रखिए, है ना। मान लो कि दो मिनट तक चुंबक के पास रख दो, है ना, एक चुंबक ले लो, उसके नज़दीक में एक लोहा का किल ले जाओ, राइट। अब उस लोहे के किल को थोड़ी देर के बाद हटाओ और दूसरे लोहे के किल से चिपकाना, और चिपक जाएगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर आ गया Magnetism प्रॉपर्टी आ गई भाई, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी आ गई उसके अंदर। वो क्यों आया? इसकी वजह से, क्योंकि मैं डायपोल मोमेंट अलाइंड हो गए, उसको पीछे आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन अब उसी किल को तुम एक घंटा बाद टच कराना दूसरे किल से नहीं टच कर पाएगा, है ना, मतलब नहीं अट्रैक्ट करेगा। क्यों? क्योंकि क्या हो जाएगा, इस फिर से अपने ओरिजिनल डेस्टिनेशन में वापस आ जाएंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है, क्लियर है बात? चलो ठीक है भाई, चलिए। तो क्या हो जाता है, मैग्नेटिक डाइपोल जो होते हैं एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखने पे क्या हो जाते हैं, पार्शियली अलाइंड हो जाते हैं। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में क्या हो जाते हैं, पार्शियली अलाइंड हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो जीरो नहीं हो पाता है, ठीक है। चलिए, अब यहाँ पे आता है कुछ टर्मिनोलॉजी इसके regarding, magnetization and magnetic intensity, magnetization and magnetic intensity, ठीक है। देखिए तो बच्चों मैग्नेटाइजेशन वेक्टर क्या होता है सबसे पहले समझेंगे, ठीक है। अभी मैग्नेटाइजेशन क्या होता है देखेंगे। तो मैग्नेटाइजेशन वेक्टर क्या होता है, it is defined as the net magnetic moment per unit volume, ठीक है भाई। अब हमारे पास देखा आपने कि है ना, अभी नॉर्मल कंडीशन में डाइपोल मोमेंट तो है सबके पास, डाइपोल मोमेंट सबके पास है, एक्सटर्नल फील्ड में रखने पर क्या हो जा रहा है, अलाइंड हो जा रहे हैं। तो अब अपने को कुछ थोड़े थोड़े तीन चार पांच कुछ टर्म्स होते हैं उसको पढ़ना है और यही काम के हैं, इसी से रिलेटेड कुछ फार्मूले होते हैं बस, और इस चैप्टर में कुछ है नहीं, ठीक है। अब कुछ दो चार फार्मूले आएंगे उसको पढ़ लीजिएगा। चलिए तो देखो क्या होता है बच्चों, अपने पास एक है क्या, मैग्नेटाइजेशन वेक्टर। मैग्नेटाइजेशन वेक्टर को हम लोग दिखाते हैं बच्चों क्या, कभी कभी हम लोग capital M vector, capital M से भी दिखाते हैं या फिर आई से भी दिखाते हैं, ठीक है, याद रखना, कैपिटल एम या फिर आई से दिखाते हैं। ये क्या होता है बच्चों कि दिस इसका मतलब ये होता है कि पर यूनिट वॉल्यूम में कितना मैग्नेटिक मोमेंट है, पर यूनिट वॉल्यूम में कितना मैग्नेटिक मोमेंट है, राइट। एक मटेरियल है उसका एक वॉल्यूम ले लो, उसमें कितना नेट मैग्नेटिक मोमेंट है, राइट, उसको हम लोग कहते हैं मैग्नेटाइजेशन वेक्टर। आई से दिखा रहे हैं हम लोग यहाँ पे, कंफ्यूजन ना हो इसलिए, राइट, क्योंकि एम एम दो बार तो हो जाएगा बच्चों, एम क्या है, मैग्नेटिक मोमेंट है, तो कितना नेट मैग्नेटिक मोमेंट है इस दिए गए वॉल्यूम में, राइट। तो हो जाएगा summation M naught, summation M net divide by V. इसका यूनिट क्या हो जाएगा भाई, इसका यूनिट होता है एम्पियर पर मीटर। क्या होता है, एम्पियर पर मीटर। क्लियर है किसी को कोई दिक्कत, ठीक है। और डायमेंशन हो जाएगा एम्पियर पर लेंथ। तो the response of substance in aligning the domains to an external magnetic field is known as the magnetization. मतलब कि सिंपल से बात है, मैग्नेटाइजेशन मतलब ये है कि एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाने पर वो कितना ज़्यादा अलाइंड हो पा रहा है, है ना, वही होता है अपना मैग्नेटाइजेशन। क्लियर है। तो मैग्नेटाइजेशन कब आता है सर, मैग्नेटाइजेशन तब आता है जब इसको आप एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड में या सॉरी एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तब, ठीक है। तो देखो यार यहाँ पे अब अगला टर्म आता है यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ या फिर मैग्नेटिक इंटेंसिटी। वो मैग्नेटाइजेशन वेक्टर था, क्या था, मैग्नेटाइजेशन वेक्टर था। ये है अपने पास मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ। क्या है अपने पास, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ है जो कि एच वेक्टर होता है। क्या होता है ये देखो, तो एच वेक्टर मतलब मैग्नेटिक इंटेंसिटी मतलब it is defined as the ability of magnetic field to magnetize a material medium, material medium, ठीक है। तो ये क्या होता है बच्चों, एच वेक्टर क्या होता है, यानी कि जो मैग्नेटिक इंटेंसिटी होता है, एच वेक्टर जो होता है, इसका मतलब ये होता है कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कितना ताकत है, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कितनी एबिलिटी है इस मटेरियल को मैग्नेटाइज करने की, इस मटेरियल को मैग्नेटाइज करने की कितनी ताकत है एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर। समझ में आया, ठीक है। तो क्या होता है बच्चों, H vector for a given external magnetic field does not change with the material, right. तो जो एच वेक्टर है वो किसकी प्रॉपर्टी है, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के। भैया ये एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड है, तुम कितना मैग्नेटाइजेशन करा सकते हो, है ना, बस यही बात है और कुछ नहीं है। तो एच वेक्टर क्या है भाई, तो एच वेक्टर है इस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड आपने जो लगाया उसकी प्रॉपर्टी है कि आप इसको कितना अलाइंड कर पा रहे हैं, आप इसको एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में कितना अलाइंड कर पा रहे हैं। क्लियर है यहाँ तक बात। चलिए, तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग दिखाते हैं, फार्मूला से याद रखना। एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जो बी एक्सटर्नल है वो होता है mu naught into H vector. क्या होता है बच्चों, mu naught into H vector. क्या होता है, mu naught into H vector होता है, ठीक। तो मैग्नेटिक इंटेंसिटी मैग्नेटिक इंटेंसिटी जो एच वेक्टर होता है वो क्या हो जाएगा, H vector is equal to B upon mu naught minus I. ये भी दूसरा फार्मूला आप सभी को याद रखना है, ये दूसरा फार्मूला भी आप सभी को याद रखना है। तो H vector is equal to B vector divide by mu naught minus I vector हो जाएगा। और जो बी है, ये जो बी है बच्चों, ये बी क्या है, एक्सटर्नल प्लस इंटरनल दोनों को मिला करके है, एक्सटर्नल प्लस इंटरनल दोनों को मिला करके है। तो बी वेक्टर क्या है बच्चों, एक्सटर्नल, जो आपने कितना एक्सटर्नल लगाया और उसके वजह से इसके अंदर कितना इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड आ गया, इसके अंदर कितना इंटरनल मैग्नेटिक फील्ड आ गया। अब देखो दोनों एक ही डायरेक्शन में, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड जो होगा वो बढ़ के मिलेगा अपने को, थोड़ा सा बढ़ जाएगा, राइट। तो बी जो हो जाएगा B external plus B internal हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक, किसी को दिक्कत बच्चा लोग? ठीक है, बताओ जरा, सभी को कोई दिक्कत, किसी को दिक्कत? चलिए, तो यहाँ से आप सभी को एक फॉर्मूला निकल के आता है, H vector is equal to B naught B vector upon mu naught minus I vector. इसका डायमेंशन सेम होता है आई वेक्टर के डायमेंशन के, तो ये होता है अपना मैग्नेटिक इंटेंसिटी, है ना, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ होता है, मैग्नेटिक इंटेंसिटी होता है कि मतलब कितना ज़्यादा मैग्नेटाइजेशन करवा पा रहे हैं। नाउ अब आता है नेक्स्ट टर्म अपना मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। नेक्स्ट टर्म है अपना मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। ये क्या होता है सर? ये ये होता है यार, मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी ये होता है कि the relation between I and H is given by I proportional to H. Simple सी बात है यार, सिंपल सी बात है भाई, तुम्हारे अंदर मतलब, मतलब तुमने जो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाया, उस एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कितना ज़्यादा ताकत है मैग्नेटाइजेशन करने की, वो डिपेंड करेगा किसके ऊपर, एच वेक्टर के ऊपर, क्योंकि एच वेक्टर ही तो करा रहा है मैग्नेटाइजेशन, है ना। एच, एच वेक्टर क्या बोलता है कि भैया जितना ज़्यादा एच वेक्टर होगा उतना ही ज़्यादा मैग्नेटाइजेशन होगा। तो I is equal to हो जाएगा chi into H vector. Chi को हम लोग कहते हैं मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी। क्या होता है मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी? मतलब ससेप्टिबिलिटी मतलब सेंसिटिविटी, कि मतलब कितना आसानी से मैग्नेटाइजेशन हो पा रहा है, बस। मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी जो काई है, ग्रीक लेटर होता है काई, इसका मतलब ये होता है कि भैया कितना आसानी से आपका मैग्नेटाइजेशन हो पा रहा है जब आप एच वेक्टर लगाते हैं तब, जब आप एच वेक्टर लगाते हैं तब कितना आसानी से आई वेक्टर आ जा रहा है, है ना। तो यही होता है magnetic susceptibility of a material indicates how easily a material gets magnetized in the presence of external magnetic field. तो काई इज इक्वल टू हो जाएगा आई अपॉन में एच, काई इज इक्वल टू हो जाएगा आई अपॉन में एच, और ये होता है dimensionless quantity. This is your dimensionless quantity, क्योंकि आई भी एम्पियर पर मीटर, एच भी एम्पियर पर मीटर, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, यहाँ तक पूरी बात। चलिए नाउ रिलेटिव परमेबिलिटी और काई में रिलेशनशिप आता है। देखिए रिलेटिव परमेबिलिटी और काई में रिलेशनशिप, आपने देखा कि जो बी नेट है वो क्या है बच्चों, B external plus B internal के बराबर है, ठीक। B external mu naught into H और बी इंटरनल हो जाएगा mu naught into I vector. Internal भैया, इंटरनल क्या हो जाएगा, mu naught into I vector. समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? ठीक, अरे आई मतलब कितना मैग्नेटाइजेशन इंटेंसिटी है, ठीक है। चलिए तो क्या हो जाएगा म्यू नॉट इंटू एच और म्यू नॉट आई की जगह आप क्या रखोगे, काई इंटू एच। अरे अभी तो फार्मूला पढ़ा काई इंटू एच, तो म्यू नॉट एच कॉमन ले लो, हो जाएगा वन प्लस काई। और बी नेट क्या होता है, म्यू इंटू एच वेक्टर। जो म्यू नेट, अगर हम लोग नेट की बात करें, नेट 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 की बात कर रहा हूं मैं, किसकी बात कर रहा हूं, नेट नेट भाई नेट टोटल, ठीक हो जाएगा टोटल। टोटल कितना हो जाएगा म्यू, ये याद रखना ये म्यू है, This is not mu naught, this is mu बच्चा लोग, this is mu into H vector. इसको इसके बराबर कर दो mu into H, H H cancel, तो क्या हो जाएगा mu is equal to mu naught into one plus chi, mu is equal to mu naught into one plus chi, mu is equal to mu naught into one plus chi, बोलो mu is equal to mu naught one plus chi, right. और वन प्लस काई को हम लोग म्यू आर से लिखते हैं, जहां म्यू क्या है, परमेबिलिटी ऑफ मीडियम। म्यू क्या है बच्चों, इस मीडियम की कितनी परमेबिलिटी है, राइट, इस मीडियम की कितनी परमेबिलिटी है। और म्यू नॉट क्या होता है, वैक्यूम का परमेबिलिटी, और म्यू आर जो है आप सभी को पता है, म्यू आर क्या होता है, रिलेटिव परमेबिलिटी होता है, राइट। तो यहाँ से एक फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट निकल के आता है, mu is equal to mu naught one plus chi, mu is equal to mu naught bracket one plus chi हो जाएगा। क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत? ठीक है, चलो आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट आगे। तो बच्चों यहाँ से हमने ये डिसाइड डिराइव कर दिया है, ये पूरा डिराइव हो ही गया अपना, तो याद रखना। तो B M is equal to हो जाएगा म्यू इंटू एच, और म्यू की जगह पर क्या रखोगे, म्यू की जगह पर रखोगे mu naught one plus chi रख देंगे। क्लियर है, चलो now relative permeability. Relative permeability मैंने आप सभी को बता दिया, वही सेम टू सेम चीज है। रिलेटिव परमेबिलिटी मतलब मीडियम का divide by mu naught, medium का डिवाइड बाई वैक्यूम का, वही होता है अपने पास रिलेटिव परमेबिलिटी। ठीक है, समझ गए। मतलब अभी सोलेनॉइड है, अभी कोई भी मीडियम नहीं है, अभी बिल्कुल वैक्यूम है, तो म्यू नॉट इंटू एच चल रहा है। जब इसके अंदर हमने कोई मीडियम रख दिया तो इसके अंदर फिर आ जाएगा म्यू एम इंटू एच आ जाएगा। इन दोनों का रेशियो क्या होता है, रिलेटिव परमेबिलिटी होता है। ठीक है, चलो नाउ अब आते हैं हम लोग अपना लास्ट टॉपिक इस पर्टिकुलर चैप्टर का, जो कि थ्योरेटिकल है, है ना, याद करने वाला है, तो याद कर लेना इसको। ठीक है, तो बात करते हैं हम लोग classification of magnetic materials. Magnetic materials का क्लासिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं। चलिए, तो मैग्नेटिक मटेरियल्स बच्चों तीन टाइप के होते हैं, है ना। इनकी डेफिनेशन याद रखना है, इनके लिए कुछ, आ, इनके लिए कुछ डेटा होता है वो याद रखना है। ठीक है, चलो, तो अपने पास तीन टाइप के मैग्नेटिक मटेरियल होता है बच्चों। एक होता है डायामैग्नेटिक, है ना, दूसरा होता है पैरामैग्नेटिक, और तीसरा होता है बच्चों फेरोमैग्नेटिक। ठीक है, समझ गए। डायामैग्नेटिक मतलब ये होता है बच्चों, सिंपल सी बात ये है, डायामैग्नेटिक मतलब ये होता है कि मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर, मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर ये क्या होता है बच्चों, मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर ये रिपेल होता है। क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर रिपेल हो रहा है, मतलब ये अपने में खुश है, मुझे किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं भाई, मुझे मैग्नेटिक फील्ड में मत रखो, है ना। मतलब कि मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर इसको आप हल्का सा कटना, कट, कटना चाहता है कि मुझे नहीं जाना यार, हटाओ, मुझे नहीं जाना। मतलब इसके अंदर क्या है, मतलब इसके अंदर कोई वो नहीं है कि मतलब मुझे अलाइंड होना है, मैग्नेटिक फील्ड में अलाइंड होना है, मुझे भी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी दिखाना है, ऐसा नहीं है। ऐसा क्यों हो रहा होगा, क्योंकि अंदर वो सेटिस्फाइड होगा, मतलब अंदर से मतलब कि उसका जो टोटल मैग्नेटिक मोमेंट होगा अंदर वो क्या होगा, जीरो होगा। ठीक है, hence the net magnetic moment for the material becomes zero. जैसे कि आप सभी लोग देख सकते हैं हीलियम टू एच ई फोर, है ना, यानी कि जिसमें टोटल जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो बॉन्डेड होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, बॉन्डेड होते हैं। इलेक्ट्रॉन बॉन्डेड मतलब, बॉन्डेड मतलब एक का मतलब जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं आधा इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में चक्कर मार रहे हैं और आधा इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में चक्कर मार रहे हैं, तो आधा का मैग्नेटिक मोमेंट ऊपर, आधा का मैग्नेटिक मोमेंट नीचे, तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो। समझे कि नहीं समझे यार? ठीक है, चले अगला पैरामैग्नेटिज्म मतलब ऐसा मटेरियल जिसका ऐसा देखो, ऐसा मटेरियल जिसका जो डाइपोल मोमेंट होता है वो नॉन जीरो होता है, जिसका डाइपोल मोमेंट होता है नॉन जीरो होता है। The tiny atomic dipole moments are distributed in random direction, मतलब थोड़ा सा, मतलब हल्का फुल्का तो थोड़ा सा मतलब मैग्नेटिक मोमेंट होता है, राइट। यानी कि मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर ये थोड़ा सा अट्रैक्टेड, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा अट्रैक्टेड होता है बस, ठीक है। जैसे कि कार्बन 12, जिसमें देख सकते हो अपने पास ये दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है, राइट। तो नेट, लेकिन यहाँ पे नेट मैग्नेटिक मोमेंट की अगर बात करें, नेट मैग्नेटिक मोमेंट की बात करें तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट यहाँ पे भी क्या होता है, जीरो होता है। नेट मैग्नेटिक मोमेंट यहाँ पे भी जीरो होता है, लेकिन इंडिविजुअल एटम का क्या होता है, नॉन जीरो होता है। इंडिविजुअल एटम का नॉन जीरो होता है, लेकिन पूरा अगर हम लोग सब्सटेंस की बात करें तो क्या होता है, जीरो होता है। क्लियर है। अगला है अपने पास, अगला है क्या अपने पास, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। क्या है बच्चों, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल क्या होता है? ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल ऐसे होते हैं जिसको, जिसको अगर आप मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाते हैं मैग्नेटिक फील्ड की ओर, राइट। मैग्नेटिक फील्ड में बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाते हैं। तो various region called domains are created where individual dipole moments are aligned in the same direction, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में क्या होते हैं कि यहाँ पे मतलब कि मैग्नेटिक मोमेंट्स का एक रीजन पैदा हो जाता है, एक रीजन होता है, मैग्नेटिक मोमेंट का एक रीजन होता है जिसमें कि हर एक रीजन में मैग्नेटिक मोमेंट अलग-अलग डायरेक्शन में अलाइन रहते हैं। अभी हम लोग बात करने वाले हैं, है ना, जिनको हम लोग डोमेन्स कहते हैं। Different domains have their magnetic dipole moments in different direction और hence net dipole moment is zero. मतलब कि अगर पूरे मटेरियल की बात किया जाए तो चाहे पैरामैग्नेटिक हो, डायमैग्नेटिक हो, चाहे कुछ भी हो, सबका पूरे मटेरियल का बात किया जाए तो नेट डाइपोल मोमेंट जीरो है। नेट डाइपोल मोमेंट क्या है, जीरो है। लेकिन इंडिविजुअल एटम का, इसमें इंडिविजुअल एटम का जीरो होता है, इसमें इंडिविजुअल एटम का जीरो नहीं होता है, ठीक है, इंडिविजुअल एटम का जीरो नहीं होता। और इसमें क्या होता है, इसमें डोमेन्स बनते हैं, ठीक है। तो अभी हम लोग बात करते हैं क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं डायमैग्नेटिज्म के बारे में, राइट। सबसे पहले हम बात करते हैं डायमैग्नेटिज्म के बारे में। तो डायमैग्नेटिज्म मतलब क्या होता है बच्चों, देखिए जरा यहाँ पे, यहाँ पे आप सभी लोग देखेंगे कि क्या है। यहाँ पे जरा देखेंगे, dipoles are induced in any substance on application of external magnetic field, right. तो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाने पे क्या होता है, जो डाइपोल्स हो जाते हैं वो क्या हो जाते हैं, इंड्यूस हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं भाई, इंड्यूस हो जाते हैं। और ये ऐसे मटेरियल होते हैं कि अगर आप इसको मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन्स को क्या करते हैं बच्चों, रिपेल करते हैं। देखो मैग्नेटिक फील्ड लाइन कहाँ जा रही है, बाहर की ओर जा रही है, है ना, मतलब इनको मैग्नेटिक फील्ड से दूर रहना है, ठीक है। तो क्या होता है बच्चों, A small magnetization occur opposite to the direction of external magnetic field, magnetization susceptible। हाँ, अब यहाँ पे जो याद रखना वो है इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए, ठीक है। तो आप सभी को मैंने बता दिया कि जो डायमैग्नेटिक मटेरियल होते हैं वो एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में इसका विरोध करते हैं, राइट। देख सकते हो सभी लोग, मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो है वो दूर जाने की कोशिश कर रही है, इससे दूर जा रही है क्योंकि दूसरी अपोजिट डायरेक्शन में देखो क्या हो गया अपने पास, अपोजिट डायरेक्शन में देखो डाइपोल मोमेंट पैदा हो गया। देखो कुछ ना कुछ तो डाइपोल मोमेंट आएगा, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाओगे तो कुछ ना कुछ डाइपोल मोमेंट तो आएगा, लेकिन जो डाइपोल मोमेंट आता है वो अपोजिट डायरेक्शन में आता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ये इसका विरोध करता है। अगर एक डायरेक्शन में होता है तो जुड़ जाता है, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में तो क्या होगा, विरोध करेगा। क्लियर है। चलिए, तो यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आप सभी को कुछ याद रखना है। क्या याद रखना है कि यहाँ पे इसकी जो मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी होती है वो निगेटिव होती है और क्या होती है, बहुत छोटा होता है। क्या होता है, निगेटिव होता है और छोटा होता है, यानी जीरो से एक के बीच। और मतलब मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी जो होती है वो क्या होती है, इज स्मॉल एंड निगेटिव, मतलब काई की वैल्यू जो होती है माइनस में होती है। काई यानी मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी माइनस में होती है। क्यों माइनस में? मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी क्या होता है भाई, आपने कितना एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड लगाया उसके करस्पॉन्डिंग आपका कितना मैग्नेटाइजेशन हुआ। तो भैया हमने एक्सटर्नल फील्ड लगाया तो सही, लेकिन आपका मैग्नेटाइजेशन उल्टा डायरेक्शन में हो गया, तो मेरा काई क्या होगा, निगेटिव होगा। मैंने बी इधर लगाया तो मतलब मैंने एच इधर लगाया तो आई इधर आ गया, तो भाई मेरा काई तो निगेटिव होगा, सिंपल सी बात है, राइट। और यहाँ पे म्यू आर क्या होगा, म्यू आर भी क्या हो जाएगा, जीरो और एक के बीच में होगा, क्योंकि फार्मूला लगा लो क्या होता है, mu R is equal to क्या होता है बताइए, mu naught into one plus chi होता है, mu naught into one plus chi. Chi ही अगर बच्चों जीरो निगेटिव है तो इसकी भी वैल्यू जीरो से वन के बीच में होगी। समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा बात, ठीक है। चलो, जैसे कि नाइट्रोजन हो गया, वाटर हो गया, एनएसीएल हो गया, मतलब जिसमें कि इलेक्ट्रॉन जो हैं पेयर्ड हैं। क्लियर है। चले, magnetic field lines are repelled by the magnetic substance, right. तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या होते हैं, रिपेल किए जाते हैं, किसके द्वारा, सब्सटेंस के द्वारा। चलो अगला बात करते हैं हम लोग पैरामैग्नेटिज्म। पैरामैग्नेटिज्म मतलब क्या होता है बच्चों, ऐसा मटेरियल जो कि मैग्नेटिक फील्ड में रखने पर थोड़ा सा अलाइंड हो जाता है, मतलब थोड़ा सा अट्रैक्ट करने की कोशिश करता है, राइट। तो इसमें देखिए क्या होता है, इसमें आप सभी लोग देखेंगे कि atom dipoles get partially aligned in the direction of applied magnetic field. Direction of applied magnetic field में क्या हो जाते हैं, वो पार्शियली थोड़े से अलाइंड हो जाते हैं, हल्का सा अलाइंड हो जाएंगे, राइट। मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी भी स्मॉल होता है लेकिन पॉजिटिव होता है, हल्का सा अलाइंड हो रहा है यार, मतलब हमने एक्सटर्नल फील्ड लगाया उसके करस्पॉन्डिंग हमको मैग्नेटाइजेशन बहुत कम मिला, मतलब काई की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, राइट। काई की वैल्यू क्या होती है, कम होती है लेकिन पॉजिटिव होगा क्योंकि उसी डायरेक्शन में आ रहा है। तो क्या होगा, काई की वैल्यू होगा पॉजिटिव, क्लियर है। और म्यू आर की वैल्यू, रिलेटिव परमेबिलिटी की वैल्यू जो होती है एक से ज़्यादा होती है। ये डेटा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो होती है बच्चों इस मटेरियल में क्या हो जाती है, डेंसर हो जाती है क्योंकि ये अट्रैक्ट करती हैं, जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, एफईओ हो गया, एल्यूमिनियम, सोडियम और कैल्शियम, ठीक है। आप एग्जाम्पल भी याद रखना। नाउ आगे बात करते हैं हम लोग यहाँ पे क्यूरीज लॉ की। किसकी बात करते हैं, क्यूरी लॉ की बात कर लेते हैं। क्यूरी लॉ ये बोलता है बच्चों कि जो मैग्नेटाइजेशन होता है ना, वो एक पैरामैग्नेटिक मटेरियल का है ना, पैरामैग्नेटिक मटेरियल का जो मैग्नेटाइजेशन होता है वो inversely proportional to the absolute temperature होता है। यानी कि यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने पर, टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या होता है, जो मैग्नेटाइजेशन होता है वो कम होता है, मैग्नेटाइजेशन घटने लगती है क्योंकि जो अलाइंड होने की कोशिश कर रहे थे इस डायरेक्शन में वो फिर से अपने रैंडम डायरेक्शन में आने लगते हैं, राइट। तो यही क्यूरी ने बताया कि जो काई होता है काई जो होता है बच्चों proportional to one by T होता है और प्रोपोर्शनल टू बी नॉट भी होता है। तो आप सभी को पता है एक्सटर्नल जितना फील्ड होगा उतना ही ज़्यादा क्या होगा, आई आएगा। तो यहीं से फार्मूला निकल के आता है बच्चों I equal to C into B naught upon में टी, ठीक है, I equal to C into B naught upon में टी और I equal to काई जानते हैं आप सभी लोग, है ना, और B naught is equal to mu naught into H जानते हैं, तो इसको रख दीजिए, तो एच एच कैंसिल, तो काई इज इक्वल टू आ जाएगा C into mu naught upon में टी, ठीक है। जहाँ सी को हम लोग कहते हैं क्यूरीज कांस्टेंट, जो सी होता है सी हमारा क्यूरी कांस्टेंट होता है। खैर आपके एनसीईआरटी के सिलेबस शायद अभी हट गया है, ठीक है। चलो नाउ फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बात करते हैं। क्या बात करते हैं? फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, लास्ट टॉपिक है अपना, ठीक है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल मतलब देखो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में क्या होता है बच्चों, जब एक्सटर्नल फील्ड नहीं है, कोई भी एक्सटर्नल फील्ड नहीं है, तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में क्या होता है कि डोमेन्स बनता है, मतलब एक रीजन बनता है, एरिया रहता है। हर एक एरिया में जो मैग्नेटिक मोमेंट होते हैं वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में अलाइंड रहते हैं। देखो एक एरिया हो ये होगा जिसमें कि सारे सारे इधर है, एक एरिया होगा जिसमें सारे सारे इधर है, एक एरिया ये होगा जिसमें सारे सारे इधर है, एक एरिया ये होगा जिसमें सारे सारे इधर है, एक एरिया ये है जिसमें सारे सारे इधर है। मतलब फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में जो क्या होता है, एक डोमेन बनता है, इस डोमेन में जो मैग्नेटिक मोमेंट होता है वो क्या होता है, अलग अलग डायरेक्शन में होता है, लेकिन पूरे मटेरियल का देखा जाए तो नेट मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है, जीरो होता है। नेट मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है बच्चों, जीरो होता है, राइट। तो atomic dipoles interact with the each other, है ना, in in same direction with a small volume known as the domain, right? On application of external magnetic field, domains align themselves in the direction of magnetic field. Domains align in the direction of magnetic field also grow inside domain growth. Magnetic susceptibility is positive and relative permeability is very high. मतलब सिंपल सी बात ये है, देखो जब इसको अभी आप एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में जब लगाएंगे ना, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में लगाने के बाद ये जो सारे के सारे जो डोमेन्स हैं वो क्या हो जाएंगे, सारे सारे डोमेन्स अलाइन हो जाएंगे। भाई देखो डोमेन ही अलाइन हो गया, मतलब देखो एक एक आदमी अलाइन नहीं हो रहा, पूरा घर ही उसका अलाइन हो जा रहा है, मतलब पूरा घर ही अलाइन हो गया, मतलब उसके अंदर के सारे आदमी अलाइन हो जाएंगे, मतलब समझ लो कितना ज्यादा मैग्नेटाइजेशन हो जाएगा। क्लियर बात। तो इसीलिए ferromagnetic material external magnetic field में रखने पर बहुत ही ज्यादा मैग्नेटाइजेशन दिखाते हैं, राइट। और यहाँ पे आपका जो काई होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। काई की वैल्यू क्या होगी, पॉजिटिव होगी, ज़्यादा होगी, राइट। और म्यू आर की वैल्यू भी बहुत ही ज़्यादा होती है, म्यू आर की वैल्यू भी बहुत ही ज़्यादा होती है। समझ में आ गया पूरा बात, ठीक है। तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का देखा जाए जिसको अगर एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो देखो कितना ज़्यादा डेंसली, कितना ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, समझ में आ गई नहीं। तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बच्चों ये बहुत ही ज़्यादा क्या करता है, अट्रैक्ट करता है। और जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड अगर आप हटा देते हैं, एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड जब हटा देते हैं तो फिर भी, फिर भी हमारे पास, हमारे पास क्या रहता है, फिर भी हमारे पास कुछ न कुछ मैग्नेटिक प्रॉपर्टी बना रहता है, ठीक है, है ना। तो ये मैग्नेटाइजेशन, अगर मैग्नेटाइजेशन फिर भी बना रहता है तो the material is hard ferromagnetic material, तो जो मटेरियल होगा वो हार्ड फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होता है। अगर मैग्नेटाइजेशन अगर अपीयर हो जाता, मतलब डिसअपियर हो जाता है, अगर मैग्नेटाइजेशन थोड़ी देर के बाद अगर खट हट गया है ना मैग्नेटिक फील्ड हटाने के बाद, तो वो होता है सॉफ्ट फेरोमैग्नेटिक मटेरियल। वो क्या होता है बच्चों, सॉफ्ट फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होता है। At a certain temperature the material lose their ferromagnetic properties called Paramagnetism and become paramagnetism, ठीक है। तो आप सभी को पता है जैसे जैसे हम लोग फेरा, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का टेम्परेचर बढ़ाते हैं, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का अगर हम लोग टेम्परेचर बढ़ाते हैं बच्चों लोग, तो क्या होता है, ये धीरे धीरे पैरामैग्नेटिक की ओर स्विच कर जाता है। क्या स्विच कर जाता है, पैरामैग्नेटिक टेम्परेचर की ओर स्विच कर जाता है, जिसको हम लोग क्यूरी टेम्परेचर कहते हैं। क्या कहते हैं, क्यूरी टेम्परेचर। तो क्यूरी टेम्परेचर एक ऐसा टेम्परेचर होता है जिसपे फेरोमैग्नेटिक मटेरियल पैरामैग्नेटिक की ओर स्विच कर जाता है, ठीक है। बाकी ये फार्मूला आप सभी के लिए काम का नहीं है, ठीक है, भूल जाओ इसको, क्लियर है। तो यहाँ पे बच्चों हम लोग फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में पढ़ लिए। तो यहाँ पे आप सभी के लिए दे रखा है, एक फाइनल चार्ट दे रखा है, जो कि डेटा आप सभी को बिल्कुल याद होना चाहिए, एमसीक्यू के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पढ़ देता हूँ मैं। डायमैग्नेटिक में क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन रिपेल होते हैं, ठीक। मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी निगेटिव होती है, क्योंकि फील्ड लगा रहे हो इधर और मैग्नेटाइजेशन हो रहा है उधर, निगेटिव होगा। और रिलेटिव परमेबिलिटी जीरो और एक के बीच में होती है, मतलब स्मॉल होती है, ठीक। उसके बाद पैरामैग्नेटिक के बारे में बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस अट्रैक्टेड होते हैं, ससेप्टिबिलिटी छोटी होगी लेकिन पॉजिटिव होगी, राइट। रिलेटिव परमेबिलिटी थोड़ा सा एक से ज़्यादा होता है, राइट। लेकिन फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की अगर बात करें हम लोग, तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में देखा जाए तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टेड हो जाते हैं। ससेप्टिबिलिटी जो होता है बच्चों बहुत ही ज़्यादा बड़ा, ससेप्टिबिलिटी मतलब बहुत लार्ज होता है और पॉजिटिव होता है, और म्यू आर की भी वैल्यू बहुत ही ज़्यादा होती है एक्स से, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बच्चा खत्म होता है magnetism and matter वाला chapter with complete detail, great detail में हमने बात किया है, पूरे कॉन्सेप्ट पे बढ़िया से मंथन किया है। अगर आपने इस सेशन को देखा तो मतलब आप सभी को पूरा डाउट इस चैप्टर में सब, बहुत सारे जो इस चैप्टर से डरते थे, राइट, है ना, तो डरने वाला जो कॉन्सेप्ट होता था वो हट ही गया वैसे, ठीक है। तो जितने भी बच्चे हैं ये सब थ्योरेटिकल टॉपिक थे जिसको मैंने बहुत ही अच्छे से डिस्कशन कर दिया है। तो अगर आपने इस सेशन को लास्ट तक देखा होगा तो आप सभी को जरूर मजा आया होगा। अगर मजा आ गया तो सेशन को यार सब्सक्राइब कर दो, है ना, सेशन को लाइक कर दो, सेशन को शेयर कर दो, है ना। चैनल को आगे बढ़ाओ यार, चैनल को आगे बढ़ाओ, अपना भी फायदा होगा, तुम्हारा भी फायदा होगा, सबका फायदा होगा, ठीक है। तो चैनल को भैया सब्सक्राइब कर दीजिए, सेशन को लाइक कर दीजिए पसंद आया तो, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग बच्चों नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.